हलो दोस्तो हलो दोस्तो बेलकम पैक टुदे मास्टर क्लास और हाउ टू राइट एंड पब्लिश यह बुक आपकी बुक को कैसे आप जो भी लिखने बाले हो उसको कैसे राइट करें मतलब छोटे से लेगे छोटी छोटी और बड़ी बड़ी बात अपनी बुक को कैसे तरेन्ट करना चाहिए मैं आपको बता दूं अगर आप आप देक्सक्राओं पूरा और बड़ी से बड़ी इंफ़ोक हैं बहुतसे लोग इस इंफॉरमिशन के जो मैं आपको पताने इक आयूं कर्वन कर्यबंस दमाको बाला है मैं आपको आपर जोविजत चारी गंटे साल करती हैं गेंटागी सारी इंफॉरमिशनि आपको यह समाश्टर स्माश्टर Ewald जाएगी चार गंटे आप पूरा देखना और मतलब यह जो भी हमको में बताने बाला हूं बहुत हेल्पुल होने बाला है तो इसको पूरा देखना ठीक है और मैं मैं टॉपिक आपको मैं बता दूँ इस एपिशोड में हम क्या क्या सीखने बाले हैं ठीक है पश्ट दगो प स्कूप एंद्र इंपूर्टेंस ऑफ गृटि मुक राइटिंग क्योह चाहिए और यह भाय क्लियर नहीं हो ना तब तक हम कभी भी लिख पाएंगे और यह अमारा importance पता नहीं हो ना तब तक हमको कभी भी serious नहीं होगे लिकिने इसे related तो इसलिए मैं आपको बोल ला हूँ कि हमको बुक क्यों लिखना चाहिए यह सारी चीजे पहला तो हम यही बात करेंगे ठीक है तो फर्स्ट डैट स्कोप एंड इंपोर्टेंस और राइटिंग बोग तो यह जो भी मैं आपको बताने बाला हूं पिछले एक महीने से इस प्रोजेक्ट पर बर्क कर रहा था क्योंकि बहुत सारी कॉस्चन भी आ रहे हैं रिसे हम बोकल राइट कर सकते हैं हर एक इनफॉर्मेशन बहुत जानद है बहुत जानद डिटेल में आपको हर एक चीज मिलने वाली पछले एक महीने से इस कंटेंट पर मैं बर्क कर रहा था जो आपको आज फ्री में मिल जाएगा ठीक है जासे कि मैंने आपको बोलाईए ठीक ह और अगर आप इस फील्ड में कभी भी आपर करियर भी बना होगी न तो यह आपका उस करियर बनाने में बहुत बड़ी हल्प करेगा और आप इससे लागों रुपे कमा सकते हो अगर एक सही तरीके से इस कंटेंट को सिरियत लेते हो और अपनी लाइप में अप्लाय करते ह करेंगे आप शीले और बुक लतमे वाले किसी भी जौन ड़ा सारे था खरने में बहुत सरे हैं और इसमें बात करेंगे और रहांगे बात करते हैं सांस सांस पिक्षेंग या फिर मॉडिवेशन लेटर लेटर लिए या फिर आपको एडवेन चरसे पर बुक कीसे बुक को लिखना अभी से चालू कर दें ठीक है ये भी बात करेंगे हर एक section पर हम बात करें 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 हर एक section पर 30-30 मिनट की क्लास होगी हर इक हर एक बात करें तीस-30 मिनट की हर एक चीज को जाएगा टाइम ठीक है और how to sell your box और अपनी it was is published करवाएं या आप किसी publisher के पास जाके to publish करवाएं तो यह सब कोछ आपको इस में मलेगा ठीक है और उसके पाद आप आपने प्प्रश्ट भी करा लिए तो आप किसे तरीकेसे रिग से विक कर सकते हो जैसे मैंने मेरी भूक करी आपका आपकी बुक कैसे सेरे कर सकते हो ठीक है यह सारी बात हैं हम जाने इस masterclass में बहुत deeply content नीजाने बाला है बहुत आउड इंस तेंडियं होने वाला है मैं बोलना चाहता हूँ अगर आप इस content को देखते मैं यह कारेंट लेता हूं आपको बुक से रिलेटेड बुक राइटिंग से रिलेटेड हर एक हर एक चीज इनफॉर्मिशन मिल जाएगी आप कभी भी आपकी लाइब में पुप्लिश करोगी आशानी से आप आपकी लाइब में बुप्लिश कर पाप होगी ठीक है यह सब आपको इन नोट्स कूकर यूूज नहीं कहरूंगा तो मैं अपको क्लियर्ली टू दा पॉइंट इस्टव बाइस्टव गवाइड नहीं कर पाऊंगा लाग लाओ तो यह सारा नोट्स में यूज करने बॉस और आप जो भी आभी देख रहे हैं नो तो इसेट नात्म हम मैं आप से पूछ न चाहता हूं, are you excited for the session, if yes, then say yes, comment, chat box में लेको, yes, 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 yeah, Sumit, Sumit बुला है I am super excited, yeah, let me see the comments, yeah, Sumit, I am super excited, yeah, you are super excited, Amit, yeah, super excited, okay, yeah, yeah, comments आ रहे हैं, बहुश चाहरे, तो करते रहे हैं, और बहुश सारी बाते भी करेंगे, और मैं आपसे बीच बीच में question पूछते रहूँगा, आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो आप बताते रहना, ठीक है, तो अभी अपने पास दो camera है, एक ये और यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे अपन सारी जो भी screen है, वो मुझको मेरे laptop पे देख रही है, त तो थोड़ा eye disconnect हों, तो कुछ tension मतले ना, थोड़ा उधर भी focus रहेगा, ठीक है, तो इससे कुछ tension मतले ना, और मैं हर एक बात को clear करते जाऊँगा, ठीक है, परस्ट हम बात करने जा रहे है, how to write your book के बारे में, ठीक है, अपना topic लिख लेने पहले, how to write and publish your book, भी start कर रहे हैं, तो start करने बाले, चलिए आंगे बढ़ते हैं, तो इसके बारे में हम बात करें, तो first topic भी हम discuss करने जा रहे है, buy to write a book, buy to write, कैस क्यों हमको अपनी book को लिखना चाहिए हूँ, ठीक है, तो first we are going to discuss that, importance of writing book, scope and importance of writing your book, ठीक है, तो चली सुरू करते हैं, first, सबसे आसान तरीका, कि you will, you will make money, अब पैसे बना होगे, first, कि आप पैसे बना होगे, कि अगर आप book write करने का सबसे importance क्या है, कि आप life में अपनी दे को एक बार book लिखी होगी, और उससे आप lifetime रुपे कमा सकते हो, it will be a passive income for you, और आप इससे बहुत जान रुपे कमा सकते हो, most of the people are earning lakhs of millions of money through writing box, और अभी तो e-book का भी आप trend देख लो, कि e-book पे बहुत सारे अपने पास एक्जाम पहले है, एक woman है, American woman, ठीक है, तो उन्होंने लग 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 पचास से जानदा book लिखी है, और उन्होंने करीवन, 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 तीन से चार मिलियन डॉलर, रुपे अर्न की है, वो भी e-book के through, Amazon पर, not by, not by publishing hard copy, just by e-book, e-book से उन्होंने इतने रुपे अर्न की है, जो भी आप motivational pages देखते हो ना, Instagram पर, तो वो उनके एक, एक, मिलियन, दो, दो, तीन, तीन, मिलियन फॉल्लवर रहते हैं, और सिर्फ वो पोश्ट करते हैं, motivational post, तो वो भी उनका एक रहता है कि how to grow on Instagram, Instagram पर कैसे गुरू करें और कैसे रुपे कमा इंस्टाग्राम पर, तो वहां पर भी उनका वो option रहता है ना, तो वहां से भी बहुत जांदर रुपे earn करते हैं, तो वो और एक book के भी उनकी एक उसकी करीवन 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 कुछ ebook की price वो 10 डॉलर रगते हैं, तो कुछ की 100 डॉलर की Instagram से कैसे रुपे कमा सकते हो, कैसे अपने page को grow कर सकते हो, सिर्फ उसी ebook के और उससे भी millions of dollars earn करते हैं, ebook की बता रहा हूँ मैं, ठीक है book के लिए आप तो example दिख लो Rich Dad, Poor Dad, Harry Potter, J.K. Rowling became a billionaire by writing book Harry Potter, Harry Potter की आप जानते ही हो, क्योंकि Harry Potter को आप हर एक तरीके जानते हो, पहले वो book आई थी और फिर उसके बाद उस पे उस book पर movies भी बनी, एक तालिस time rejected होई थी, पर बहली से भी time selected होई थी और उसने हितियास रच दिया था, उस book ने, उस book के इतनी जानदा fan है, हर एक बंदा जानता है Harry Potter book के बारे में, अगर आप नहीं जानते हैं, तो आप जानिये, बड़ी उस book को बहुत शानदार है, बहुत science fiction से related है, फैंटेसी से related है, तो वो book बहुत शानदार है, तो एक आपका idea है, मैं जे नहीं बहुत दा कि आप self-help book की रगो, motivation or inspiration से related book लगो, आप fantasy से related लग सकते हो, जो भी आपका drama हो, adventure से related है, बहुत जाना category है, वो category के बारे में बाद में discuss करेंगे, पर मैं अभी यह बोना से रहा हूं कि, first you will make money, और इतना बहुत जाना लोग है, जो कदे हैं, book से रुपे कमाते हैं, बहुत चांदे example हैं हमारे पास, ठीके, तो आपको समझ में हैं क्या, यह, पर अभी आओंगे, अभी तुझी तुम मैंने पश्टी important बताए, are you excited, तो chat box मिले को excited, say excited, yeah, I'm seeing everyone, yeah, I'm listening to you, yeah, everyone is saying excited, excited, तो मैं आपको यही बुरना चाहता हूं कि, आप पहला तो सबसे important देगो, अगर आप live में जो भी आप काम कर रहे हो, उसको आप जब तक काम करोगे, तब तक ही रुपे कम अप आओगे, पर book का एक ऐसा नियम रहता है, कि आपने एक बार book लिख दी, पर उसके बार हमेशा lifetime के लिए वो आपके earn कर के देगे, आपको lifetime के लिए रुपे आप उससे earn कर पाओगे, उस book से एक बार लिख दी और आपको lifetime के लिए रुपे आएंगे, तो book से book लिखने का सबसे important की why we should right above, तो सबसे important task मैं बता हुआ, एक मालू कि आप उससे रुपे कमा सकते हो, ठीके, second, second that instant credibility, जैसी instant credibility and authority, तो second is one of the most important, that instant credibility and authority, यह सबसे important क्यों है, तो आप कुछ भी काम कर लो, आप को यूटूब पे चैनल बना लो, ठीके, आपको यूटूब पे चैनल बना दो, आपकी इंस्टाग्राम पे follow होगा है, उतनी authority और credibility आपको उससे नहीं मिलेगी, आपके अगर 10 के follower हैं, या फिर आपके जो भी हैं, यूटूब पर 10,000 सब्सकाइबर हैं, 50,000 सब्सकाइबर हैं, बहुत time लगता है उस चीज में, ठीके, बहुत long process है, उसमें video editing करना पड़ता है, उसमें बहुत long career है, उससे भी अतनी authority मिलती है, पर जैसे ही आप आपकी book लगते हैं तो आप दुनिया के 95% लोगों से अलग हो जाते हो, और 99% लोगों से अलग हो जाते हो, कियोंकि दुनिया में सिर्फ 1% लोग ही book लगते हैं, और वो उससे भी कमात लिखते हैnych और तो इसके अरण से आप अजार कड़ोर लोगों से अर्व लोगों से आप अलग हो जाओं इस टैन्ट लोगों की केटगरी में जाओंगे क्यूंकि ऊव merit सिर्फ परसेंट लोग ही व्य पॉक लिखते हैं और जो बुक लिखते वह है मस फ Hijmas तो नहीं के वह रुपए अर्ण करते हैं और आप उस केटिगरी में जाओगे जो बुक लिखते हैं तो आप उस आई गया थिक तो फर्स्ट मैं यही बोलूँगा कि आपके पास ऑथरीटी आई इस्टेंट के डिविल्टी और ऑथरीटी आपके पास आजाई याप ऊथर बन जाओए लोग आपके पास एप्रूच करना चलो करें जैसकी मैं आपको बता था हूं मैंने जब मेरी पॉप्लिस की थी फर्स् सब्सक्राइब आपके डायरी याँ यहां पर रहके रहता हूं मैं इस बोस्त सब्स किय थी ईस्ट डायरी में लिगता है तो एसे करक civics तो बाइसे पास ??? credibility आ गई ठीक है तो लोग मुझे को congratulate कर रहे थे ठीक है ठीक है आपको automatically आप ओपर लेना ओपर आना चालो हो जाएंगे आपके पास public assignment आई लागेंगे लोग आपको approach करेंगे ठीक है आपको अब जैसे आपके पास credibility आती आप जैसकी मैं किसी किसे बंदे का interview लेता तो जैसकी मैं बुक publish करने से पहले और बुक publish करने के बाद का ठीक है तो मैं बुक publish करने से पहले मैं लोगों से बात करता था तो लगो लगो आप मैं उनसे instagram पर message करूँगा ठीक है उसके बाद मैं उनके email पर message करूँगा ठीक है LinkedIn पर message करूँगा तो मुश्कल से जहां पर रेस हो था मैं बताता हूं दस में से तीन और दो लोग मुझको reply देते थे और कम ही लोग reply देते थे पर जैसे ही मैंने book publish की उसके बाद sudden change you change जैसकि मैंने book publish की और कुछ दिनों बाद जब मैंने book के पोश्ट डाले बुक से related बहुत सारा content डाला मेरी उस पर उसके अगया नाम है YouTube चैनल पे भी और और मेरे Instagram पे भी LinkedIn पे भी तो यहां पर मैंने डाला और author एक बहुत बड़ा टेग रहता है author बुक लेकरने वाला तो वो टेग मुझको मुझको मिला तो उसके instantly people are sudden are huge change कि मैं लोगों बात करता था उनसे बात करता था किसी social related या पर कोई collaborations related या पर कोई मुझको answer यह होता कि आप कैसे कर रहा हूं क्या ग्रोथ है तो मुझको जसकी मैं 10 लोगों को reply कर रहा हूं तो वहां से 7-8 लोगों के message आ जाते थे तो यह चेंज आता है अभी recently मेरे पास मैंने कुछ लोगों को interview किया है उनके Instagram पे कुछ 50,000 follower है या LinkedIn पे भी अच्छे फॉलोव है यूटूब पर सब्सक्राइबर हैं कुछ लोगों के 20, 25, 25 हैं कुछ लोगों के लाग सब्सक्राइबर भी है तो एक कैसे अंतरा था बहुसे लोग इन्वाइट किया है उनके साथ interview किया है और उन्होंने book भी लेकिए कुछ लोगों ने book भी लेकिये तो मैंने उनके साथ interview किया है तो मुझको एक change लागा मेरे personality में जब मैं उनको बैसे approach करता था और बैसे approach करता था मतलब अब वातर बनने के बाद है अप्रोच किया तो ए तो यह मैं आपको अपनी language बता रहा हूं मतलब जो गाउं की लेंग बिज रहती है आप थोड़ा अपनी आप से connect कर पाओ ठीक है तो मैं यह बोलना चाहूं कि आपके पास एक authority है जाती है ठीक है आपको local level पे उतनी जांदा publishing नहीं मिले जतनी आपको global level पर या पर national level पर आ अपना wireless mic है वो से record करते या फर वो यह वाल mic से record करते मेरा अंदर रखा है तो इस कारणता अपना उस mic से record नहीं कर पा रहे है ठीक है तो इस कारण से अपन इसको लेना पड़ा है तो आपको अश्की बेभी आपको अब आच के लिए आई तो मेरे गाउं की level पर मुझ को इ पर जैसे बाहर जैसकी गोजराद मुंबाई आपर पबलेशिंग बुपल कॉलिंग मी फॉर इंटर्विव पीप स्कूल आर कॉलिंग मी फॉर इंटर्विव जो भी मैंने बात की तो बहुंसे आपको रिस्मोंग लगता है लोग भी कनेक्ट अना चालू करते हैं कि आपने कै इसका बहुत पॉजिटिव रिस्पॉंज मैं उसको जानता नहीं था तो एकदम सटन चेंज आता है आपकी पर्सनाल्टी में तो इसलिए मैं आपको बोलना हूं कि एक आपको इंस्टेंट क्रेडिबिलिटी और ऑफॉरिटी मिल जाती है आप जैसे ही बुक पबलिस करते ह इसका बहुत इंपोटेंट है आपको नेस्नल लेवल मिल जाएगी तो कुछ गुजरात से भी दोस्त हैं ठीक है और मेरे अभी जो डिसेंट्ली बन रहा है मेरी जो जबसे मैंने पॉपलिस किये और अब तक मुझको एक बड़ा चिंज आया है जितने मेरे कभी भी रिलेश एक चिंज आजाता है आपकी परस्नालिटी में आपके आपसे लोग अच्छे से बात करने लगते हैं यह भी एक चिंज आता है लोग आपने आप उनका थिंकिंग तिंकिंग मेंटिलिटर है दिने आपके बारे में वो सब कुछ बदल जाती है बुक के कारण आपको बोध बड़ी है विनफेट है अगर आप अप लगे आप यह पर आप कुछ भी नहीं किया आपके लाइब में तो अगर आप कॉलेज में हो या आप बुक लेकाना चाहते हो मैं यह निहीं बोला कि आप अगर 35 साल के हो 40 साल के और 45 साल के हो और आपने कुछ एश्टर आपक क्वाइल टी फेन बेस बैसे आप बहुत कुछ करोंगी ना बहुत कंटेंड डालोंगी मैंने क्या किया मैं आपको बताता हूं कि मुझको इतनी जांद यहां पर यहां पर नहीं मिली जितनी मुझको जान पर पुब्लिस करने बात जी तो वीडियो से कुछ नहीं मिला जो मेरे अभी डिल है सब्सक्राइबर है जो उससे मैं इतनी रोपर अर्ण यहां पर जो मैं कर पाता मैं उससे कुछ भी नहीं कर पाता है एक टाइप में लून तो तो इतनी यहांद मुझको ऑथ्रेटी यूटीब चैनल से नहीं मिली मेरे इंस्टग्राम से मिली मैंने इक और इंस्टग्राम पर भी मैंने बहुत्स जान दा रील अप्लोड की थी और मतलब और और भी पूश्ट बनाई थी मैंने करीवन करीवन चार ते पाँच इंस्टाग्राम एकाउंट रन की थे एक मोडिवेशन से लेटर एक मोडिवेशनल पेज था ठीक मेरा मैंन पेज था फिर उसके बाद एक और था इस्टाग मार्गेट से लेटेड़ बहां से मुझको और जैसी मैंने बुक लखी न तो उसके बाद मुझको एक क्वाइल्टी टाइप आप फैन बेस मिल गया है मतलब नहीं लोग कनेक्ट होना चालूगे और जो आपसे बाई भी करते हैं जो आपको एप्रिशेट भी करते ह बो लोग को उसे आप मिलना चालूगे जब आपकी बुकलक हो गया तो ऐसा होगा आपके साथ ठीक है इतना मुझको इंस्टाग्राम तरहीं मिला मैंने लगो लगो पांसुज जैन्दा वीडियो क्रिएट कर दीं थी मेरे इंस्टाग्राम पे भी और और एक और मेरे अपलोड करती हैं लगो लगो 309 वीडियो उस चैनल पर डली है लगो 32 यह पर करीवन उससे उस चैनल पर इतनी वीडियो करने बाद भाद मुझको कोई स्पैसल अटेइंशन नहीं मिली कुछ चीप सब्सक्राइब नहीं मिली तो लगो लगो 200-300 सब्सक्राइब रहे उस तो उस पर मैं आपको यह बोलना चाहता हूं उतनी ऑन्थरेटी उससे नहीं मिले जतना मुझको क्वाइल्टी यहां से मिला है इतना कंटेंट क्रिएट करने के बात क्यूंकि आप देखी रहे होगे आज हर एक बंदा यूटुब पर वीडियो बना हर एक कुछ ना कुछ करी जाये इतना कॉमपडिशन क्रिएट भी हो चुका है ठीक है पर मैं यह बात मानूं कि बुक लिखने में बुक लिखने के फिल्ड में अभी बहुत कम लोग है और बहुत कम जा रहे हैं बहां पर एक आपको बहुत अच्छी फैन बेस मिल जाएगा बहुत अच्छे लोग मि मेरी लाव लाव एप्रोक्स 10 के पर मंत अर्णिंग हो गई यह एक्स्ट्रा इंकम चालो हो चुकी है मेरी तो यहां से भी मैं उतना रूपर अंकर पार हूं जितना मैं मेरी यूट्यूब चैनल पर दो साल डाई साल मैंने बर्क किया तो मैंने बहुत सारी वीडियो डियो यहां से यहां से यहां से मेरी अर्णिंग चालो हो चुकी थी और इस तिन के लिए मैं आपको बता दूं कि अगर आप भी पुब्लिश नहीं करें ना बढ़ा पुब्लिशिंग बुक मैंने मेरी वो बुक ती जिसको मैंने इबुक के फॉर्म में पबलेस किया था पहले इबुक के फॉर्म में पबलेस किया था तो बहां से मुझको बहुत अटेंशन मिल गई थी ठीक है मैं देखा था कि इबुक के फॉर्म में पबलेस करें तो यहां से अपन क्या सिखने को मिलता है कि आप वोक क्रियेट नहीं करें तो एबोक क्रियेट करें तो वहां से भी आप अर्ण कर सकते हो रुपए और एबोक एक ऐसी है आपकी मेहनत है और एक टाइप से उसमें कोई ना रुपए लगते ना कुछ लगते बस आपकी मेहनत लगती रिसर्च लगता है और आपका जो भी थोड़ प्रोसेस है क्रियेटिव इड़ी लगती है यह कर पाऊए तो इसके लिए मैं आपको यही बोलूँगा कि आपको वाइल्टी फेंबेस मिल जाएगा यह सब कुछ आपने बहुत सारी बात करनी कि आप बहां से रुपए भी अर्ण कर लोगे तो ऑटोमेटिकली मेरे पास जो भी मेरे कॉंटेक्ट में थे इसे मेरे जब मै इबुक पब्लिस करी तो महां से क्वाइल्टी फेंबेस आया है जिसने मेरी ओड्यू बुक को बाए किया ठीक है और ऐसा नहीं जैसकी इंस्टाग्राम पर आगर आप जैसी आप इबुक पब्लिस करते और उस पर एड्स चला देओ और एम जों केंडल लिए बुक पर कु तो इसमें तो यहां से भी आपन को पता चल जाता है कि यहां से भी अपने लोग पाय कर रहा है और इंच्टाग्राम पे बिया है तो यहां से अपन को क्या सीक मिलती है आपको इंटरनेटन लेवल पर भी आती है तो इस्टाइटिंग में आपको बोलूँ कि इंग्लिस में बुक पब्लिस करो तो क्योंकि बाहर के लोगों भी बाय कर पाएं और बहां से आपको अप्रिशन मिले और मोडिवेशन मिले तो बहां से मैंने मेरी इबुक को फाइनल अपना केड़ी पीपी ले ले लेते हैं और जीएस्टी पगेर रहता है तो इसको अटाके लग लग 15,000 रुपे अर्ण हो गई थी मेरी इबुक के फॉर्म से जानलोड कर सकते हूँ तो भाहं से भी आप अर्ण कर सकते हों मैंने ebook की मेरी प्राइस रखी ती अब इब भी आप बाय करोगे ebook जा के बाय कर सकते हो और बायों में लिंक होगी महां से जाके बाय कर सकते हो आप एबुक 109 प्रफे में आपको पता भी चला है कि आप कैसे आपकी यीबुक पब्लिस कर सकते हो उससे रिलिटिड आप जाके डाउनलोड कर सकते हो है तो क्वाल्टी फेनुष हो जागा आपको जो भी आपको लोग switched है और 80 कि ऊड़ो करें लिए अगली बात पर आदें कि अगल आपको क्या फायदा मैं ब्रांड्ड एनैंस्मेंट जो भी आप काम करें ना जो भी आप काम कर रहे हो जो भी आपका बिजनेस है जो भी आप ओनलाइन काम कर रहे हो या पर कंटेंट क्रिएट कर रहे हो तो बहां पर आपको क्या मिलेगा हो जाएगा आपका brand है ना उसकी progress वह भी improve होगा और brand अब्यर रख रेगा आपको लोग जाग-rik भी होंगे और आपकी लोग आपको जो भी brand है ना वह एक बड़े level पर हो जाएगा लोग आपको जानने लगए आपके book के through हुआ ठीक है तो यह सब कुछ आपको ब्रांड है न वो आपको आंगे तक ले जाए बहुत इंप्रूव हो जाएगा आपकी लाइग और नेक्स लिए पर जाएगा वैसे आपको बहुत रुपे खर्च करना होगा वैसे आप देखें तो एड्स पर रुपे खर्च करकर और आप पॉल्वर बढ़ा कि इतना कुछ नहीं कर पाओ इसना आप एक बुक लिखकर आपके ब्रेंड को आपका जो भी ब्रेंड है उसको अब्यर कर सकते हो ठीक है उसक के बाद speaking engagement opportunities यह सबसे important मुझको लगा जिसके बाद मुझको भी कुछ और speaking assignment में लागी अब जब से मैंने बग पब्लिस की सबसे मुझे पास लगला साथ से 8 वो आ चुके हैं speaking assignment speaking engagement speaking opportunities लग देता है मन डारेट ठीक है तो speaking opportunities मिन्नच चाल हो जाती हैं जसके आपको कोई school बुला लेगा या फिर आपको कोई particular coaching बुला लेगी या फिर कोई coaching बुला लेगी या फिर आपको मनलब जो भी business related बुला लेगे बो बुला लेगे या पर कोई corporate बुला लेगा बोलने के लिए तो यह सब कुछ आपको मिल आपको speaking assignment मिलना चालो करेंगे यहां से भी आपकी रुपए earning होना चालो करेंगे starting में अभी मैं क्या कर रहा हूं जितने मेरे speaking assignment है 2-3 गंटे तीन गंटे से जितने भी नीचे assignment है अभी मैं free कर रहा हूं अभी कोच 10-15 और पर उसके बाद इसको paid में कर देंगे जो भी चार्ज करूं 5-10,000 रुपए पर assignment पर seminar ऐसा करेंगे जो भी बहाँ पर बुलाएंगे तो बहाँ पर अपन यह कर सकते हैं पर अभी मैं क्या कर रहा हूं मेरी authority create करने के लिए मैं जितने भी अभी opportunities मिला ही मुझको और जितने भी speaking assignment मिलना है speaking opportunities बहुत सारी gather कर रहा हूं public speaking opportunities जितने सारी opportunities मिलना मैं सारी gather कर रहा हूं प्री मैं कर रहा हूं अभी यह सारी अगर आपके भी कसे भी कदाया है किसी भी और नाई ये शहन है या पर आपका स्कूल है या पर आपकी कोचिंग है या पर आपको क्योई बिजनस है या पर आपको क्यों टीम को ट्रेणिंग चाहिए तो अभी आप mineral को मुझे इंच्छ पर कर सकते हैंано आपको जब तक आप देख रहे हो लग लग अगले दो-तीन महीने के लिए हम प्री एसाइन्मेंट कर रहा है कोचिंग स्कूल के लिए जहाँ पर हम आपको सखाएं बहुत सारी चीज़ इंस्पायर करें मोडिवेट करेंगे सखाएंगे नॉलिज देंगे तो वो सब कुछ हम आपके लिए फ्री में आपकी टीम को ट्रेनिंग देंगे तो यह सब कुछ हम आपके लिए फ्री में करेंगे ठीक है पर उसके बाद आप लेट होते हो दो-तीन महीने बाद जैसकि आप अक्टूबर में या नवंबर में हमसे बात करते हो नवंबर या दिसंबर में तो भी चालू हो चुकी है जसके आम कुमेन बताया ठीक है तो यह आपको digitally भी मिलेंगी और आप physically भी मिलेंगे पिजीकली में मैं आपको बता साँ किसी इसकी particular school या coaching या पर कोई organization या फिर आप किसी organization के लिए या पर किसी foundation के लिए आपको बोला सकते हैं ठीक है बहाँ पर जाकर आप बोल सकते हो कोई चार्च या पर कहीं पे भी आपको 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 अप्रोच करेंगे एक बारे में जानेंगे उसके बाद लोग आपको अप्रोच करना भी चालू कर दें तो महां से आपको speaking opportunities मिलना चालू जाएं ठीक है तो अभी तो हम सर्फ online opportunities ले रहे हैं जो भी आपको मैंने बोला कि अगर आप करना चाहिए तो अभी online ही है आपको अगर हमारे अगर हमको लगता है कि आपको फिजिकली मतलब जो भी आप फिजिकली सेमिनार करवाने चाहते हो तो वह भी आपको फ्री हो जाएग पर एक पर आप कंटेक्ट कर ले नाम से अगर आप हमारे सेमिनर चाहते हो या बेविनर चाहते हो ठीक है तो आर यू एक्साइटेड बहुत जानदा बाते हो नहीं बहुत जानदा information है आपको बहुत सबको शीखने मिलेगा तो अभी तक को आपको सब कुछ अच्छा लागाना तो बताएए आर यू एक्साइटेड अर यू एक्साइटेड ओके जान भी येस शोनी येस ओके आसी येस येस ओके इनर्जी डाउन हो गई क्या आपकी सारे येस बोलते रहो जो भी बोला या ठीक है तो अगले पर आते हैं हम ठीक है तो सब्सक्राइब को बहुत जानद मिलना चाले हो जाएंगे तो यह आपको जैसकि मैं डिजिकली बताती है और अभी डिजिटली हम कर रहा है जैसकि एक जूम पर बैविनार रखते हैं जो भी आपकी और्गनाईशन रहते हैं या आप व कि मैं बोच्च करते हो तो मुझको इसा ग्यास पीर रोट वुटाती है यह तो मेठ पर हम जो भी सेमिनार रहता है जो भी आपका कंटेंट है जो भी मौन उ also प्रिट रहता है बहाँ पर हम बात करते हैं अभी रिसेंटली हमने इंद और के स्कूल में अभी हुआ था ठीक है तो बहुत सारे नाइन से लेके 12 तक के स्टुडेंट थे तो यह सारी थी आपके पास आप पॉर्चिडिस मिलना चालू हो जाती है तो यह बुक्काई कमाल है अगले पर आते हैं इंक्रीज क्लाइंट तो जो भी आपका बिजनेस है कि दो क्लाइंट आप पे बिजबास करना चालू कर देते हैं और क्लाइंट इफ यू कांट सेल एनिवनी एनिबडी अंटिल दे ट्रस्ट यू आप किसी को जब तक सेल नहीं कर सकते जब तक बहुत आप पे ट्रस्ट नहीं करता और बुक एक ऐसा काम करती है लोग आप पे ट्रस्ट करना चालू कर देते हैं तो एक बहुत इंपोटेंट रोल एक का कि यह आपकी परस्नालिटी में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है समझ रहे ना ठीक है आपके क्लाइंट बड़ा दें जिसकि कि आपकी क्लाइंट पढ़ जाते हैं तरह जिसकि अभी मैं आपको बढ़ाता हूं कि दगवर रिसेंट्टी अभी मैंने जो क्लाइंट गिन किये मेरे ओनलाइन कोर्स आइलिटिमेट कोल साइटिंग के लिए ठी बिलेच के नहीं बोलूगा मैं जो जहां पर मैं रहता हूं गुना और शोकुनार और यहां पर आप मुझको जानते हो बहुत थम लोग जानते हैं यहां पर क्योंकि मैं यहां पर इतना एक्टिब नहीं हूं मैं जहां मैं जहां पर मुझको जानते थे पर मुझको लोग ज सर्वेस डिजिटल सर्वेस ऑनलाइन कोर्सेस उनकी पार्ट नहीं थे पर उससे पहले जैसे की मेरी जैसे मेरी पब्लेस होई तो मैंने उनसे बोला मदा बहुत सी लोग थे मैंने इस्ट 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 पर डाली बाइब और वाइल लिंग दी ठीक है तो बहां से उनको मैंने इस्ट इस्ट रख़किए हैं अब उनको बोक पड़िया लगी ठीक है अब उनको बोक पडिये लगी तो ऐसे से करेंगे ठीक है और उन लोगों से बात करें कि यह विशाल की यह है हमारे गाऊं का यह है खृँले जिले का बंदा है जिसने बोक लगी है यह मेरा दोस तो जो ओनलाइन पूर्स भी आ सकते हैं तो लग लग अभी तो में रिसेंट बोलाओं 10-12 इस्टुनेंट हमको ultimate goal setting को मिलें सिर्फ because of book ultimate goal setting program है और प्रोटेंचिल में भी हमको मिलें साड़े 5000 का प्रोग्राम है प्रोग्राम है जिसमें आपको all over development करा जा सकता है आपको वीडियो मिल जाएगी आप मेरी YouTube चैनल पर जाके चेक करता है तो यह आपको अगर आप मेरी इसको YouTube पर देख रहे हो इसको YouTube पर भी अपलोड कर देंगे ठीक है यह तो आपको यहां पर लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी यह पर आपको आई बटन मिल जाएगी ठीक है तो अनलोग योर प्रोटेशल कोर्स क्या है उसमें आपकी मतलब पांच महीने में पांच महीने का में इंटरिशिप प्रोग्राम है जो आपकी लाइप को कंप्लीटली चेंज कर देगा ठीक है तो आगे बढ़ते हैं तो यहां पर मुझको क्लाइंट मिलना भी चाल होगा है वहां पर आपकी बहुत हल्प होने बाली है आपके क्लाइंट भी आप जनरेट कर पा हुए ठीक है तो आंगे बढ़ते हैं आपके क्लाइंट बहुत जानब बढ़ जाएंगे यूगल है और बार बार के जायार बेहन है जैन्द है कि प्रॉपेशनल प्रीस और आप इसको आपके इंटर्व्यू में या पर आपके सीवी में आप इसको लिख सकते हो कि आई रोट इस बुक आप मैंने यह किताब लिखी है इसमें यह आपको मिलेगा सीखने को और यह सारी चीएं यह आप एक टाइप से आपके लाइप का बहुत बड़ा एचिविमेंट हो जाएगा बुक लिखना आप कहीं पर भी हाइलाइट कर सकते हो यह एक प्रोफेशनल पीस अब बर्क हो जाएगा लोग आपको इसके नाम से भी जानेंगा जो भी आपकी बुक है कि बाइसाब ओथर विशाल लगबंजी मैं अभी जैसे कि मैं आपको बताऊं आई वोई टूइंग सेशन आई वोई टीचिंग प्यूपल आओ टू ऑनलाइन आओ टू स्टेडी हाओ टू डबला कम्मुनिकेशन स्किल्स ठीक है तब तक मैं एक मॉन्टिवेशनल स्पीकर टाइब में ले ले दो संब तो जैसे दो अतने बड़े लेवल पर मैं नहीं लुक अलब्हाल ता तु कि मैंने बुक लकी है और बुक लकी है तो लोग मेरे बारे में जान भी रहे और एक professional piece of work हो गया और मैं author बिशार लगबंसी बन गया है बिशार लगबंसी से ठीक है author बिशार लगबंसी तो ये भी एक आपका बहुत बड़ा role play करता है अभी मेरी college college की past year complete होने वाली है ठीक है तो अभी तो मेरे पास बहुत time भी है पर अभी इसे मैंने काम start कर दिया है करना और आंगे बाले time में मैं और भी जांदा strong हो जाओंगा ठीक है तो ये book मेरी हमेशा credibility रहेगी एक और रहेगी एक professional work रहेगा कहीं पर भी मैं अगर अब देखो मैं आपको मैं बैसे job करूंगा नहीं पर मैं अगर कहीं पर भी किसी भी HR के related head of recruitment या पर किसी private job में apply करता हूं जहां पर selection या पर sales related काम रखता है बड़े level पर ठीक है तो मैं बहां पर apply करूंगा तो यह बहां पर मेरा बहुत बड़ा role play करेगी मेरे selection में ठीक है और time pay भी time pay भी मुझको यहां से professional piece of work है जो मुझको हर एक जाए credibility और authority दिला पाएगा अगली बात पर आती है ठीक है passive income हिर्थ passive income यहां से passive income generate कर पाऊगी है भाइसा यह royalty income भी हो जाएगी और आपकी passive income भी हो जाएगी ठीक है एक बार आपकी best selling बुक बन गई न तो उसके बाद आपको देखवाद आपकी बुक को बाय कर रहे हैं व माले को चलो सिन बेलीग और आपकी रहे हैं एगए आपकी बुक कर दीजिया पर दीजर कर के एक दम ब्लंप्श महीं होतीजेंगे प利 열ह लोग करके बुख काम करना चालू हो जाएगी और दॉटिक है оп But है जांदर लोग सुनते हैं जांदर लोग पढदते हैं जांदर लोग रिब्यू करता है उस book के बारे में तtyक य harsh धीरह धीरह करके आपकी बारे में book काम करना चालू हो जाएंगी कि प्र Law C आप my he Fortune R IQ कमा ही रहा है तीक है one of एक बार आपने जैसे कि अभी आप जॉब कर रहे हो ठीक है active income और passive income को बारे मैं आपको एक बार बता दूँँ अगर आप नहीं जानते हो तो जानतार लोग जानते पर फिर मैं आपको बता दूँँ जो लोग नहीं जानते 100 रुब्य बता देता हूँ active income वो रहती है जो जिस पर काम कर रहे हो और जैसी काम खतम हुआ तो जब तक काम करो तब तक रुपय मिलेगा और जैसी काम खतम हुआ फिर उसके बाद आपको रुपय नहीं मिलेगा और passive income ऐसा है कि एक बार आपने काम किया और उसके बाद आप काम करो यह ना करो उसके बाद भी आपको income मिलना चलो जाए तो आप उससे लाइफ टाइम रुपे कमा पाओगे कि लाइफ टाइम अगर आप हो और आप नहीं भी हो तो वह आपकी उसकी उस बुक की रोयल्टी आपकी घर वालो फैमिली वालो को भी मिलेगी और एक्जामपल के लिए मैं आपको बहुता जेता हूं एक्जामपल के लिए बहुत जान बहुत सारे एक्जामपल है हमें पास रिश्डेट गवाडएड ठीक है और अपनी हैरी पॉर्टर बॉक को ठीक है सब्सक्राइब को बहुत जैनली ने लोगी ती आज उसकी डाय जनलेशन बाइशन गराज नहीं पर उसके बाद वे उसके फैमिली को बहुताइब तो यह जानते हैं एक बार पुक लेकिए उसकी एक बार पुक कंप्रिड होई सीरिस आर्ट सीरिस कंप्रिड होई हम नया भी कुछ लाएंगी तो हैरी पॉर्टर का चैप्टर कुछ और कुछ नया सोच रही होंगी या पर कई भी लाएंगी तो वो बुक की वज़े से आज एक बिलियनर थी ठीक है और उन्हें बहुत सारी प्रोपेटी दान कर दी वो रिचेश्ट मूमन बन चुकी थी अपनी बुक की वज़े से बिलियनर बन चुकी थी उस आप सोचो यार सोचो कितना सब कुछ होता है यह तो मैं आप इंपोर्टेंट बन गया इस चीज में करियर ही तो हो गया अगर आप एक बार आपकी फेह मस हो जाती है बारल हो जाती बैस सेलिंग उतर बन जाते है तो आप आपकी जॉब भी छोड़ सकते हो आप स्पीकिंग करना चालो कर दोगे लोगों से बात करना चालोगे परसनल कंसल्टिंग चालो कर सकते हो कांसलिंग इस्टार्ट कर सकते हो वह से आप कितना रुपे कमा सकते हो मैं जेंग हो मैं जेंग हो मच मैं कैन मेक मनी यू कें एलोट ओव मन यह तो मैं बता दी मैंने यह सारे बेनिफिट्स हैं ठीक है टैने क्स गृंट कार्ण इस तीक है और सेलोग ओंस सेलोग ओंस बुक थी पर उसके ऊपर ही बो मुवीज बनी वह सेलोग सॉम्स है लोबर डावनी जूनियर ने रोल प्ले किया तो पूप में ठीक है तींक एंड ग्रो रच नेपोलियन अलगी नेपोलियन गई है पर और किसी गया वह आप देख लेना भी मैं भूल रहा हूं नाम नहीं आ रहा साथ उसी किया है तो बूप आज भी आज नेपोलियन वह तो आ आज भी उसकी फैमिली को और आज उसकी फैमिली में कोई है तो उसकी भी रॉयल्टी इंकम जा रही हो गई बले वो नहीं आज इस दुनिया में उस भुक की आज मैं भी बुक बाई करता हूं ना उसकी 5%, 10%, 15% कोई भी रोयल्टी जाएगी पर उसकी फैमिली को ही जाएगी रोयल्टी तो उतने जांद आप बेनिफिट रहते हैं यार समझो आप, आपको इसलिए लिखना चाहिए जन्दकी में एक बुक तो लिखो और एबरेज परसन में आपको बता था हूँ कि जो भी बुक लगता है ना अपनी लाइब का ने चोड़ लिख देता है और आपको बुक तो इसलिए पढ़ना ही चाहिए जितने भी बिलियनर हैं, मल्टी मिलियनर हैं वो बुक क्यों पढ़ते हैं क्योंकि उनको सब कुछ सीखने को मिल जाता है जिस बंदे ने उसकी लाइब में क्या क्या किया है मात रित तींसोपांसोई ताश डॉलार 55 डॉलर में आपको सब कुछ सीखने को मिल जाता है उसकी लाइब की बेस्ट बेस्ट एक्स्पिरियंस उस जो उसमें गलती करके सीखे Kenya तो यह सब कुछ आपको सीखने को मिलता है बुक से भी बुक पढ़ना भी चाहिए यह सबसे बड़ा कारण है ठीक है आंगे बढ़ते हैं कि आंगे बढ़ते हैं है कि अब तक आप दो एक दो निट का देश्ट लेडी जी आप भी बोर बोलने लगे होड़े आप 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 अपने चार गट चले बाता है दो अंटे दो और दो ती अंटे और चलेगा एक गटा दो गया आप नो कि कर लोग चाले सब्सक्राइब कि अब पानी पिलीजिया आप अब कर दो निटका रिश्टार करते हैं कि अच्छा रोग बोला है मैंने तो पील लिया आप बोला है और पीलो कि अच्छा रहा है अब तो वीडियो आप करके बैठे और नुट खाना ने काट तो मुझको पता ने चलेगा आप पाना का रहा है या पानी पी रहा है पर यह पूंट आज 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 वीडियो सुनते रहा हो तो भी मैं पूल आँ लो यहां घुंट आज लिए कुछ व्यक्ति अन्याओं प्रें चले आंक बढ़ते हैं इसको रफ कर देंदा हुँँ कर दो इसको पर इंपोर्टेंस आप बोक एड राइटिंग एड बोक कतम हो चुका है अगले पर आगे हैं क्या है अबना हाउ डू यू चीज चूज आम बोक कर्टेगरी टु राइड बोक साथ कैसे कि चूज करना अपने केटिगरी बोक लिखने की टीक है हो अब इसके दिए अब आगे और आगे अब आगे अगे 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 यह टीक है फ़िस्ट गोडिप लग आगे मौर अब इस तिंग जो भी आप करने बाले हो उस्से लिटर जतनी इंफोर्मेशन हो सकती है उतनी इंफोर्मेशन को करो करो अब कलेट करो जतना हो सकता है गोडीप अवाओड यूर टोपिक्स अधा नमोर्यू आगे अगे आग तो आपको जो भी काम है उसको से डीप इन्पोर्मेशन कनेक्ट कर लो जतनी भी और जतनी बूक्पडनी है आपको मज़ेस्ट की मैं आपको बता हूँ और आप लेक रहा है तो आपको एप्रोक्स हंडेड बूक बूक पढ़ना चाहिए या पर उनकी समरेशन ना चाहिए जिस फिल्ड में भी आप लिक रहा हूँ ना जिस फिल्ड पर भी आप लिक रहा हूँ उससे रिलेट आपकी जितनी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हो सकती है उतनी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करो ठीक है जितनी information हो सकती है और उतनी collect करो और second, choose less competitive and most demanding category देखो less competitive most competitive and most demanding इस फिल्ड में आपको जाना चाहिए ठीक है मैं आपको बताता हूँ इसलिए क्योंकि आप अगर इस चीज को follow करते हो जो भी आपकी book select है जिसमें category भी आप select कर रहे हो तो उस रिलेटर आपकी मान में एक clear होना चाहिए क्या बात कि इस category में सबसे जानदा थोड़ा अगर मतलब less competition हो तो बुक की फिल्ड में और most demanding below अब जैसके मैं आपको बता हूँ इंडिया में इतना culture नहीं comics read करने का इंडिया में इतना culture नहीं comics read करने का बहुत को जो भी manly city होंगी मुंबई इंदौर और डैली कॉलकाता हैद्रबाद मैं ली ऐसी जगांवे जानदातर लोग वह भी Marvel की या पर DC की comics पढ़ते होंगे पर जो भी बच्चे अगर मैं बच्चे से लेटर बताओं और बच्चे से लेटर कोमिक्स लिखना चाहते हो आप तो भारत में बहुत बड़ा बहुत बड़ा market आने को है और भारत के पास सुपर हीरो हैं पर उस फील्ड में नहीं है जैसकि Marvel और अपन DC की बात करें ने तो जी बहुत पहले से चले आ रहे हैं और इनको बहुत साल हो चुकी है mountaine fünf अबब्स अब आधे हैं इसके बाद जे आज इस लेवल पर पहुंच पहाएं बर इंडिया में अपन देगें तो कोई इसापर हीरो है तर उस लेवल के नहीं उस टाइब talks कि करीयेट नहीं उपाती उस उस मझालें बाइब सीरीस टाइब में एक सीरिज टाइब में कॉमेक्स क्रियेट नहीं हो पा दी तो यह एक बहुत बड़ा एडवांटेज जैसा है अगर आप इस फिल्ड में उतरते हो भारत में कोई स्बूरज करें एंप अब ऊसकी लाइबल की वो नहीं प्रोच ना वो पर सकते हैं ठीक है और वहसी ऐसे सिचूशन है हमारे साथ कि लोग उस कैटीगयरी में जहाना भी नहीं चाहते और कुई सोचता भी नहीं तो एक दो तो आप्शन मिलेते हैं अभी हमारे पास एक दो हमारे पास बैस सुपर हीरोज भी आये थे रिसेंट्टी उनकी डैथ हो गई यार मैं आपको बता दूँगा सेमिनर के खतम होने के पाद क्योंकि अभी मुझको उसको नाम नहीं है मैं डिस्क्रिप्शन में नाम दे दूँगा और मोवी का भी नेम दे दूँगा और उस कॉमिक्स थी उसका भी नाम दे दूँगा मतलब वो उसके बाद उनका उनकी डैथ और लोग उसके बारे में राइड भी नहीं कर रहा है तो यहां पर एक अपन ले सकते हैं अपन ऑप्शन की क्रियेटिंग कॉमिक्स बॉक इन इंडिया तो जे लेस कॉमिक्टिटिव भी है ठीक है और मुस्ट डेमांडिंग भी है लोग को नहीं नहीं खानिया पसंद पढ हुए ना तो ही आप ग्रो कर पा हुए क्योंकि जो भी आपकी रूरल एलियास है ना बहां पर लोग इंग्लिस नहीं जानते वो हिंदी पढ़ते हैं वो चाच चौजरी की किस्से पढ़ते हैं जो भी गाउं के रहते हैं अग बार पगएर पढ़ते ना बच्चे तो वो ठ पढ़ता हुता है तो उनसे सुनने की अब भी आदत है हमारी खानिया तो अभी उन्हीं खानियों को या पर आपके जो भी हमारे गरंध हैं एपक हैं महाभारत ठीक है तो उससे भी कुछ इंस्पिरेशन ले सकते हैं ठीक है तो उनको भी एक बैप सीरीश टाइप में उनमे कोड़ी कॉंट्रवर्सी होगी पर मैं आपको बोलूँ कि उनसे इंस्पायर होकर ऐसा कर दो थोड़ा अलगाट कर एक कर सकते हो मैं अभी इस टॉपिक पर मैं भी नहीं सोचू क्यूंकि अभी मेरे पास बहुत सारा बर्क है कॉमिक बुक्स रिलेटेड मैं यहां से 8-10 साल बात, देखूंगा अगर मैं करता हूं मुझे लिखना है, कॉमिक बुक पर अभी मैं उस कैटीडिडिडिय में अब हुँ अभी तो बहां से मुझको अटेंशन मिला ही तो मैं उसी को करूँ ना बहां से मुझको बर्क मिला है जब मैं financially free हो जाओंगा तो मैं इंडिया के सुपर हीरो क्रियेट करूंगा आज से 10 साल बात अगर कोई क्रियेट नहीं करेगा तब मैं कर पाऊंगा तब करूंगा मैं और कोई उससे पहले कर लेता है तो बड़ी बात है ठीक है तो comic book आप डिसाइड़ तक तो less competitive and most नहीं तो बाड़ने ठीक है और sell-pail book भी आ सकती motivation inspiration तो तो अगर आप देखोगे आज कल इंडिया में आप बुक्त देख रहे होगे ना तो बूद कुछ जहांदा एक्ट्राइब नहीं कर रहा है sell-pail books में जितने भी इंडिया में लोग है न तो भार के बाहर से inspiration लेते हैं मत मतलब बाहर से inspiration नहीं बोलूगा copy कर देते हैं उनका paragraph है जैसकि अभी मैं नाम नहीं लोगा क्योंकि फर controversy हो जाई है तो बहुत सारे लोग है न बुक्त करते हैं कि बाहर के जैसकि grant card और एरिक थॉमस हुए और भी अपने example ले ले दें टॉनी रोबिंस हुए उनकी books पनी उ करते हैं सेवन संडे वीक लाइब मतलब बहुत जान को नहीं करना चाहता मैं नहीं नहीं लेना चाहता पर बहुत से लूग जो भी आपको अगर जितने भी इंडिया में motivational speaker देख रहे हैं सेम कर रहा है इससे यांद और कुछ अश्टर नहीं कर रहा हूं कॉपी-पेस्ट कर रहे हैं और थोड़ा मीनिंग और स्वामिबल बदा पढ़ दलकर कर देते हैं और फिर भी वह उससे अरन कर पा रहे हैं बैफ सैलिंग उतर बने बैटे हैं पर उस लेवल पर नहीं कर पा रहे हूं ठीक है पर अगर आप कुछ नया क्रियेटिब लाओ इंग्लिस और हंदी पर मैं आपको बोलों क्योंकि पहलें इंग्लिस में आओ गर από सिर्फ घंप के मतलब डिष्टिक लेविवेल पर ही रहना चाहते हो उससे बड़ी लेववेल पर नीकरन चाहते तो मैंब को कि starting में लोग क्योंकि आपको बार के support भी नहीं करेंगा अगर आप इन्दी में लाओगे तो आपको उसके भी मिल जाएगा एक साथ ही लाओगे ना दौनों में यह तो पर बढ़िया रहेगा यह पर आप पहले English में लिया और उसके बाद इन्दी में लिया हुए तो जैसकि म मेरी बुक इंग्लिस में अभी इंदी में लाओगे तो अपन आंगे बढ़ते हैं कि कॉंप्टीशन बहुत कम है अपन को इस चीज में और मुस्ट मानिक है तो जो अपनी मॉटिपेशनल स्पीकर है ना वो कॉपी पेस्ट कर देते हैं तो यहां पर अगर आप यूनिक कॉ हुए अब यहां आप सेल फैल्फ बुक की फिल्ड में भी आपका जो भी कंटेंट है वो सेल फैल्फ की फिल्ड में देरना आपके यूनिक कंटेंट तो वो एक बड़ी लेवल पर जा सकता है ठीक है तो यह हमारी बुक है ना तो इसके हमने जान दरने बन थाउजेंट पप्लिश्ट है अभी क्योंकि अभी मुझको पपलेसर अभी मिला था और उनको भी पशन नहीं आ रहे थी कि अगर नहीं हुआ तो यह जाए बोग जाएगा तो मैंने डिसाइड कि अगले दो-तीन महीने में पूरी बुक्स लाउट हो जाएगा क्योंकि अभी हमको दो महीने डिल महीने लांच करें हुआ है लुग बहुत सारी बुक्स लाउट हो चकी है 50 परसेंट बचेंगे तो वह भी अगले एक दो महीने में हो जाएगा ठीक है तो यहां से भी मैं आपक अगला पॉइंट कि मैंने आपको बहुत सारी मिस्टेक रहेंगा तो वह सब को चल रहा है भी मेरे स्कूप में ठीक है तो आगे बात कर देंगा अगला पॉइंट कि जैसकि मैंने आपको बोला कि कि मुश्ट डवांड ने टॉपेंग जैसकि आपको जो भी अचल लगी कोमिक्स बुक में आपको अग्मेंट करूं अगर आप इस्टुएंट हो या पर आप जो भी हो अगर आप थोड़ा इंडेस्ट्रिय हो सुपर हीरो से रिलेटिड तो आपको असी फिल्ड में जाना की अम वाट इंस्पायर यू अबो ट्राइट इंग तो जो चीज आप करना चाहते हो जो आपको इंस्पायर करती है वाट इंस्पायर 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 वड़ाई प्लीज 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 ओके बहुत इंस्फायर क्यों कि अबॉट राइटेंग बोड तो नहीं हो रहा है अला थोड़ी बहुत रिसर्च करके बनाई पर मैं आपको जांदा तेज भी नहीं बोलता कि इन पर बड़े समय तक नहीं बोलता हूंगा तो आपको के इंस्पायर के लिए हैं ठीक है अगर आप एक्शन से लेटर लगना चाहते हो आप फाइटिंग अच्छी लगती है फाइटिंग से रिलेटर कर सकते हो यह पर आपक अच्छी लगती है या फर ऑर मुविस आपको थोड़ा इंस्पायर मतला उस टाइब में आप लिखने के लिए ठीक है तो के इंस्पायर करता आजा सकी मार्वल्स की बोकाप को बहुत जान दैंद है अगर मैं मार्वल का बहुत बड़ा फैन हूं और डीसी की आपी पर मैं मैं भी बोलोंगी Marvel का मैं बहुत बड़ा हूँ क्योंकि वो सही तरीके से एक्स्प्लेइन करती है और आयरन मैं सब्सक्राइब है मैं फैबरेट सब्सक्राइब है तो मैं आपको बता हूँ कि Marvel की जो भी movies है ना और आपको inspire करती है उस से रिलेटेड है को आप पहां से इंस्पार ले लो उस लेवल पर नहीं कर पाओगे अब भी ठीक है पर आज से 20 से 25 साल बाद आप उस लेवल की movies मतलब movies automatically create होगी अगर आप उस लेवल तक अगर इंडिया में आप book कर पाते है boxer related उस टाइब की comics book create कर पाते हो उस टाइब की hero double up कर पाते हो हर एक background कर कर सकते हो तो उस टाइब के आप create कर सकते हो आप स्टार्टिंग में इंडिवीजियल सुपर हीडो से स्टार्ट करना पर जीर जीर करके आप और भी इंट्रड्यूस कर सकते हो इसकी Avengers की एक टीम होती है बैसी इनकी एक टीम करा देना आप मता रहा हूं मैं दो आपको एक एक जांपल दे रहा हूं अगर आप ही नहीं कर पाए तो मैं future में जरूर करूंगा इस बात को अगर आज से 10 साल 15 साल में अगर इंडिया को कोई सुपर हीरो उस लेवल की नहीं दे पाता तो मैं जरूर ट्राय करूंगा इसको मेरा है कुछ आइडिया मैं रिपास हैं आइडिया मैं करूंगा पर अभी इस फील में आप जा सकते हो और बहुत बड़े लेवल पर बहुत की जियो लॉंच नहीं इतना तो लो मैं मेरी मेरी बात बता जा दूंगा मैं सिर्फ मार्वल की कॉमिक्स में सिर्फ मैंने आइरन मैं मूवी देखी थी आइरन मैं साथ 20 और 2nd ही आई थी तब तो यह दौनों ही मूवी देखी नहीं और मैं इतना कुछ जानता नहीं था पर जैसे यह आई ना तो लोगों के मुझे डिश्नी ओर्डिस्टार नेडफ्लेक्स आये डिश्नी ओर्डिस्टार से तो और मुझे कहते हैं अपने जियो सिनमा और जियो की समाई नहीं तबसे उसे जानदा लोगा की कीश्टार भी थए मार्वल गभी फैंज जानदा उसके हैं अगर अब लोगो 15 के मुवी से एक्स प्रेशन पर तो बहुत जानदा चैनल हैं आप जानदा चैनल हूं मारवल की जो भी वीडियो है थे ना उससे रिलेटेड मारवल की मूवी से रिलेटेड ही वो वीडियो बना रहे हैं उससे उनके मिलियंस में फॉलर हो चुकी है तो इस टाइप का आपका फैन बेस होगा से 20-25 साल बाद भी नहीं होगा मारवल एक्स्प्रेन करके तो ऐसे करके बहुत आपको अटेंशन मिलेगी ठीक है तो आपको जो इंस्पार करता है अगर मारवल की मूवी से आपको इंस्पार करती हैं तो उस से रिलेटेड है जिसकि आप उनमें महावारत और जे अपने जो भी रामायन महागरंत हैं गीता तो इनसे रिलेटेड भी आप एड़ कर सकते हो तो उन मैं आपको नहीं बोलूं तूदा कॉपी आप उतार दो उनसे पर इंस्पायर हो कि मैं कुछ अटकर आप लेखो जिससे कि आदमी अगर मुश्टली अपने इंडिया में देखो तो इंडिया में रिलीजन से रिलेटेड कुछ क्रियेट करते हो इंस्पायरिंग कुछ दमागेदार तो आपको आपको बहुत बड़ा फैन बेस आपको मिल जाएगा समझ रहे हैं ना तो ठीक है आँगे बढ़ते हैं अपन जो भी आपको पैशन जो भी आपको पैशन है ना अगर आपको पैशन है अगर आपको पैशन है अगर आपको डेटेक्टिव से रिलेटा अगर आपको डेटेक्टिव लॉयर बनना है तो उस से रिलेटल बनना है ना तो आप सायाथ आपने मूवी देखी होगी Detective Biomix बक्ची करके पहले बुक्ती पर उसके उपर मूवी बनी ठीके तो अप Detective से Related लिखना चाहते हो न तो Detective से Related भी आप लिख सकते हो जो मतलब जो Passion है उससे Related आपको बर्क करना है उससे Related काम करना है इससे लोग आपको बारे में जाने भी और कर भी पाएं ठीक है अगला इस्टार्ट प्रॉम ई-बुक और आपको इंस्पायर करती है मार्वल की मुवी तो इससे लेटेड़ कर सकते हो और आपको इंस्पायर करती है सेल पेल बॉक्स और रिजटेड़ पूर डाट से लेटेड़ बुक आप लिखना चाहते हो पाइनेंस पर लिखना चाहते हो तो मैं आपको बता सकता हूं एक टाइटल इस पर लिख सकते हो असर्वाइबल गाइड टू स्टॉक मार्केट ठीक है फाइनेंसियल फ्रीडम है हाउ टू प्रीट है हाउ टू क्रिएट एसे तो ऐसे करके यह भी बुक के नेम लिख सकते हो जो आप यूश्च कर सकते हो आपकी लाइब में जो भी अगर इनसे लेटेड़ आप बुक ले एक काम कर सकते हो जो मैं कर रहा हूं और मैं आंगे चलके मेरी अगली बुक आई आसे तीन साल बाद कि दोएअर चौविस यह पच्चिस मेरी बुक आई न तब तक मैं मेरे लगोला पांसो यह फिर तीन सो एपिशोड को फ्रेस कर दूँगा तो यह पर एक हजार एपिशोड भी कंप्लीट होते हैं जितने भी एपिशोड मैं आपको पुलना हूं जैसकि पांसों पॉड़कास्ट जो करिया है दब यार जिद्धिशोड जो पॉड़कास्ट है उसके उपर भी एक मूवी मतलब एक बुक लिख सकता हूं तो ऐसे करके भी आप कर सकते हूं अभी आप स्टाडि में आपको कोई आईडिया नहीं है तो आप मैं बोलों कि आप पॉड़कास् पॉड़कास्ट में डॉक्टर बिजी वक्षी ने क्या बोला था यह पर आप जो भी आपके इंटर्वी को रहेंगे ना उनसे लेटेल लिखना चालू कर सकते हूं तो अभी तक हमने बात की हाउट टू आपको हर एक चीज से लेटेल इंटर्वी करना आपको क्या टॉपिक ठीक है आप बहुत इंस्पार यू राइट आप आट जो आपको इंस्पार करता उस लिखो जो आपका पैसा ने उससे लेटेल लिखो स्टार्ट वाया बॉक्ट पॉब्लिस करने इस पहले आप आपकी e-book पउब्लिस करो और उसको टेस्ट करो जैसकि मैंने किया था मेरी जो आउट्वीडी और एबिट्स लाइट प्रेट मैंने उसको बढ़िएप करें और उसको मैंने चूज काटेगरी करने के लिए सारी बात है इंपोर्टेंट रटना ठीक है इस बात ध्यान रखोई तो आप आराम से एक सही काटेगरी चूज कर पाऊए पॉड़कास्ट और राइड़ बुक कोंद है एक पॉड़कास्ट करो उस पर लेकर दो बुक ठीक है अब आंगे हम प्रीक कौन कौन की चैटीगरी चेहले पास थो चली बात करते हैं अ ऐख ठीक है तो चली है अंगे के ठापिक पर मैं अगले более टपिक किया है अपना ठीक है और चांद मैया रहा है ना थेक है कि सब कुछ बड़ी है सब कुछ मझे वना सब कुछ मझे में दूर को रिखनी say yes, say yes, are you excited, okay, excited, excited, so let's go, let's go, let's go, you're a little bored, but you have to learn everything, you should write on which topic, okay, you should write in science fiction, okay, science, you are also watching sci-fi movies, you are also watching sci-fi movies, science fiction, you are also watching science fiction, comics books, comics books, and graphic novels, you can see graphic novels, create novels, self-help book category, self-help book category, fourth, inspiration and inspiration and motivation, death, biographies, literary fiction, literary fiction, fantasy, fantasy, it, it, and, it, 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 सब जाना तर बेश सेलिंग बुक निकलती है वो यही केटिगरी है जिन में आपको बता रहा हूं जो भी तो मैं पहले साइट इंस पक्षन साइट पर आपने मूविस भी देखें आपने साइफाइ इंसेप्शन बहुत जाना मूविस देखी होंगे आपने ठीक है और ठीक है पर उसके बाद और ग्राफिक्स नोवल्स आजाती है जैसे कॉमिक्स बुक में अपने ठीक है अभी मैंने एरपोन नहीं लगाई तो अभी मैं कसी की बात नहीं सुनूंगा ठीक है तो अ उसको अपना सारा explain किया किया से आप इस्टार्ट करता है इंडिया में बहुत जाना युदुफ है कॉमिक्स बुक साइन्स पिक्ष्टन पर भी हिंदिया को बहुत जरुब अधर कम मूविस हैं जो बूप की ऊपर क्लियेट हो रही है पर आंगे चलके आज से अभी तो वा जितना भी पिजेक्स की बाट लगा देता है सलमान कान वे चाहिए कोई भी एक्टर लेलो बॉलिवुड में बहुत नहीं कर पा दें मतलब कुछ भी बताते हैं हवा में उड़ा देते हैं गारियां कुछ भी तो उस लेवल की साइंस पक्ष्ण नहीं है पर हो सकता है में तो बहुत से भी टाइम ट्रेलिंग की उपर भी बना सकते हो वह साइंस पक्ष्ण में यह जाएगा तो अब जो भी बुक लेकर है ना तो बहुत को इतना एक्टिब करो से लोग तो हमसे आपने वैप सीरिस देखी होगी अगर नहीं देखी तो देखना चलू ठीक है त तो उसको अतने तगड़े तरीक से लिखो तो at the end of the जब तक बुक खतम ना हो आज में की क्यूरिसिटी खतम ही नहीं हो क्या हुआ बुक में और at the end of the page जो भी लाइस चेप्र बचा है उसके कुछ पेजों लाइस्ट में जाके ही बुक का सस्पेंस खतम हो और ऐसा ही जब सब्सक्राइब बुक के ओपर मुविज बनेगे तो ऐसा ही उसमें होना चाहिए आपकी बुक में जो भी साइंस फिक्षन बना रहा हो वो तूद पोइंट होना चाहिए जो अपनी उसमें डार्क अंटिटी बताया गया है वो सब कुछ तो मूवी में पाद में पता चलता ह मैं एक बार परसे करता हूं इसको 5 मिनिट में एक्स्पिन करता हूं आपको ठीक है इंडिया में जितने भी मॉटिवेशनल स्पी कर रहे हैं मैं कुछ को छोड़कर कुछ मतलब जो चुनिंदा है उनको छोड़कर जो भी बन बुक लिक रहा है न वो सब कॉपी और पेश्ट क यह पॉwn कि पड़ार शोड़कर को लिञूड कर रहे हैं प्सक्राइब कर रहे हैं कि ए उनको exploit इसके मेल रॉबिन्स ठीक है उनकी बाते कोपी करकर और पेच्ट करकर इसमें लेख रहा है और सेल्फ फेल्फ बुक की फील्ड में अगर आप इस्ट्रिक्रियोट करना चाहते हूं बहुत जानता है क्योंकि आदमी लाइप में कम से कम मैं यह बोलूगा कि जो भी आप पड़ता है जो भी एबरेज बंदा है ना लाइप में एक कॉलेज लाइप हो या पर कुछ लाइप हो कम से कम एक मोडिवेशनल बुक जरूल पड़ता है एक या दो या पर कभी कुछ तो पांच-पांच ददस पड़ते हैं मुझ जैसे तो 125 पड़ चुका हूं मैं और और भी चाहीं म मुझको आंग मैं देखता हूं रिप्यू देखता हूं हर एक चीज बगया बारिम करता हूं और मुझको अच्छी लगती है बुक तो मैं उसको पड़ता हूं तो मतलब बहुत जानद है इस बुक है मैं कोई साइंस बक्शन टाइप बुक नहीं पड़ता है कॉमेक्स बु है क्या सीख इस बंदे ने जो पर गड़ति ना कर हूं क्या गलति से असा कि असरी जानद है इंडिया में अगर आप आप कुछ ऐसा क्रिएट करते हो आपके experience के बेश्ट पर यह पर आपके interview के बेश्ट पर मैंने बूला podcast वाला scene और उसको आप अच्छे तरीके से present करते हो create करते हो न तो बहुत बढ़िया है सोहतब गेंगवार को जानते हो न उसकी book सबसे different है the rudest book ever I will recommend I will strongly recommend that book the rudest book ever बास्वातब गेंगवार मैं सुत्र करके भी उनका था ठीक है वो चैनल भी है उनका तो अब तो उन्होंने साथ नेम चींज कर दिया उसका पर वो बुक है न दा रूड़ेस्ट बुक एवर वो बन आप दे बैस्ट बुक है तो वो एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी उन्होंने उनकी लाइब की बेश्ट के experience लेका है उनके एक मिल्यांडेड मिल्यां सब्सक्राइबर होए तो उसके बाद लेका है पर आप कुछ हटके create कर पर आप जो भी कर सकते हो पहल वो किसी motivation inspiration या पर किसी athlete की कहानी लेकर रहा है उनसे इंस्पाइरिंग थोड़ी मोडिलेडिंग थोड़ी क्यूरियसिटी भी होना चाहिए कैसे उनने क्या क्या एचिप किया कैसे एचिप किया तो यह सब कुछ अगर आप कर पाऊगे मैं आपको ओलू कि आपकी बुक बेस्ट सेलिंग बने और आप उससे बहुत जांदर रुपे कमाऊगे इंस्पिरेशन मॉटिपिस्न मैं अब यह बताया कि आपको कॉपी नहीं करना है जैसके मेरी बुक है हाँ तो बीट यू रहबिट्स टाइटली डिफरेंट है और हैविट्स के उपर बहुत कम बुक लिखी गई है अगर आपन देखें पाइव एम किलब उनकी है यार उनकी क्या नाम है है ठीक है उनकी उनकी बुक को मुझको लाट ठीकता आगा है पर मतलब उनकी बुक बहुत शांदार बेट सेलिंग बुक है उनका नाम नहीं आ रहा है यार चलो छोड़ो अभी ठीक है पाइव एम क्लब बन दब बेस्ट बुक है जो सुबह ओटने के लिए आपको हो सकते ह कएऑ और ही वोग गया है यूट के अबेट है ठीक है तो पर इंडिया अपने इंडिया में आपने फोर्द्रल मने रहते हैं Padraic एंच हो जो मेरे पर मैंने सूचा र्धार और ठीक हो ऊपन से बदने की तो उसमें एक एक कर सकते हैं प्रोड़क्ट हो सकते हैं हर एक चीज के बार में बता क्या से हम अपनी आदा दोगो बदल सकते हैं तो बहुत सारी बातों को मैंने बताया है उस book में ठीक है तो वो थोड़ी हटके भी है और आंग चलिके मैं बोला हूँ कि बहुत सेलिंग तो बनेगी मेरी guarantee है आज से एक साल में बनती तो अगली साल जरूल बन जाएगा क्योंकि मुझको पता है क्योंकि मैं उस लेवल के effort नहीं डाल पा रहा हूं उस book के लिए क्योंकि मेरे पास और भी जानदा option है में उनसे थोड़ी में मैंने में इंकम मेरी बहां से आ रही तो मैं उस पे बर कर रहा हूं इस पे भी करूंगा पर जैसे हिंदी और इंग्लिस मे बाइवरापीस बाइवरापीस के बारे मन बता है लिटरी प्रिंचर क्योंभी फिक्शन से लेटर थोड़ी educational content रहो उसमें और थोड़ी फिक्शन हम भी रहता है fantasy movie कोई भी आइलेंड कोई भी परी परियों की कहानी बहुत बढ़ी लगती है इंडिया में परी परियों की खाने हैं तो ऐसा भी कुछ लेख सकते हो ठी है और डरावनी स्टोरी इसमें आप लिखते हो देश कंजना के कितने टगड़ी fan-based इंडिया में हर कुछ औरन में आप बहुत बड़ी तरीक इस क्रियेट कर पा है उनको फील दे पाए इंडिया में तो मुवी तो पक्के में बने ही बनेगी पर एक बार आप आपकी बुक का वो क्रियेट कर पा है एक बुक लग दिया आपने और तो वह उसका बहुत बढ़ी है बोज आपकी इसल भी होगी क्योंकि आज जो भी सेटीस में लोग रहते ना और और इश्टॉरी बहुत पसंद करते और थोड़े आपकी पॉसिबिलेटी है आपकी बॉक के बॉक की 80% पॉसिबिलेटी है कि आपकी बॉक बैस सेलिंग मनी और आपका इक्टेंट एक्स्टर ओडिनरी है और यह इस फिल्ड में से लिखते हो जाने तर चुत्ति मैंने बॉक देगी हैं अभी ओनलाइन साच के दिए यह में में इन फिल्ड में जो भी 70 से 80 परसेंट पॉक मिली जो इन फिल्ड में पैस सेलिंग बॉक है ठीक है तो आँगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक पर तब तक के लिए मैं आप सब्सक्राइब कि आप अगें पांच मिनिट का रेस्ट लेने या अगें पांच मिनिट का रेस्ट पर उसके बाद स्टार्ट करते हैं अब तक कि लिए मैं पॉस्त है हलो ओके चलो आँगे बढ़ते हैं अरे वो प्यर दुखने लगे यार पर दुखने लगे इस खारण से अब खड़े होगे पढ़ाई नहीं होगी बड़ा नहीं पांगा चलो ठीक है मैं आपको बैट की समझाता हूं डिड़ गंटा हो गया यार अब इसमर्ट पहले के स्टाट के जा तो आंगे बढ़ते हैं आंगे आउट टुश्ट राइटिंग अब बुक को राइटिंग को स्टाट कर दो बहुत सारी अपने बात करें के टिवरी चूज कर लिए ठीक है और आम पूर्टें समझ लिया ठीक है किस के टिवरी में किया तो अभी से कैसे विखना च्यालू कर सकते हैं याही बात करते हैं टीके तो एकय तो अब यह घ्याभर कर रहा हों ना तो अभी वीडियो पौस्ट रहा हो ना इक गंटेधिक को अपने लेकिक हम करना कि थोड़े लेकźniej अगर आप इसको यूटॉब पर देख रह तुं कि योटेप पर देखा है तो अगर इसको देखोगे ना इसको बाद में यूटेप़ हो इसे क्लास को टेंड कर रहे हैं ऑनलाइन फिरी सैमिनार है आपको सब्सक्तिंदा है तो इसको आपको यूटीब पर मिल आई ब्रेक लेके पर पूरा देखना ठीक है तो अब इस्टार्ट करते हैं हाउ तो राइट आउट इस्टार्ट राइटिंग यूर बॉक अब अपनी बॉक को सब्सक्राइड और राइट डाउन यूर इस्टोडी आइडिया तो सबसे इ इस इपक्राइड रिपक्राइड और रहे दो तो अब प्रॉस्ट रिपक्राइड पक्राइड अब तो यूट इस पर अब तो पर पर शुट्ट के आप अपना करना है और राइट डाउन योर एड चोगी आपका इडिया है ना उसको लिख ले ना आ तक टिया था आइड़िक ना हो टुम पर लिखना है है लोग यह एजना हम इस में फिटारि नेम ख़क लिए थे तो साइदे बहुत सारे आइडिया से बहुत सारे मिलिनर्स की नहीं है Uhh हमारी इस टूरी के तो मैंना अइडिया तो हमने आइडिया है तो हर या चीज इस की यह आपना चाहिए तो इस बूक को पढ़ना चाहिए तो इस बूक को पढ़ना चाहिए तो मैं आपको बता देता हूं तो कैसे बदल सकते हो और दो दिन में अपनी हैबिट्स बदलना चाहते हो या पर एक अपते में या पर एक महीने में या पर सोबय कल से उटना चालू करना चाते हocy राट को 4-4 बजे तक इबेद करना चाहते हूं निए क्यश्षिंग का चेयर ने इता हिसमें सब कुछ लिखा है अगर आप हांगे बताए और आप और भी जान दर होप्र कमाना चाहते हो फिल्मे काम में मोर मुस्रें तरह रहते हूं इerved ऑफोटवर्राइब नहीं में नेकने तो आप में आपने से कोई भी प्रोडम है आपको एस प्रोडम और सब्सक्राइब कर दोगे इस बुक को पढ़ते हो तो ठीक है यह सारे रीजन थे यह सारा मैं आइडिया था मेरी बुक का जो मैंने बताया जो यह बुक है मैं आइडिया था इस बुक का मैंने तो पर डियॏ नहीं को पताया यह मैं आइडिया था इस बुक का है आप क्या लिकने बाले हो आपकी book में तो man idea, man story idea आपका clear होना चाहिए जब तक आपका story idea clear नहीं हो न आप कितना भी causes कर लेना आप कितना भी causes कर लेना आप book को complete नहीं कर पा हुए और उसमें क्या पता क्या लग दो कुछ भी पता भी नहीं चलेगा कि आप क्या लेकोगो और उसको कुछ समझ में भी नहीं आएगा उस बुक के पुसे ठीक है तो इसके लिए मैं आपको यह बोलोगा कि आप आपका जो भी मैंने इस्टूरी आइडिया आपकी बुक का तो उसको क्लियर करो तूदा पॉइंट क्या है आपकी इस्टूरी बुक का आइडिया तो उसको टूदा पॉइंट क्लियर करके रहूँ जब टक वी क्लियर नहीं हो ना आपका श्टूरी आइडिया तो आपकी बुक ना भी बैस्ट सालिंग की न आ उसको कभी कंप्रेट कर पा हूए क्यूब को क्या लेकर है मेरी बुक में किस चीश से एक चली में आपका सिर्भ कर अईडिया जो भी और आपका आइडिया कली कर एक आपकी बोगुताई यह हो सकता है आपका एडियू और किश्छ सकता है यहां वह सकता है यह बिक करने का था है आपका और ौर कुछ भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और बहुत कुछ एक्स्टराइब कर सकते हैं यह सारी पात है मैंने आपको बताएं ठीक है तो सेकेंड सेकंड पॉइंट है इसको अप ध्यान लगें एट लिस्ट रीड और कि इसटरीड सम्वरी और बोक एन अन्द प्लस बुक्स एन यूर कैटीगरी तो राइट मास्टर पीस तो एकर आपको आपको मास्टर पीस बड्र बनाना तो आपकी फीड में जितनी वी यानदब बैश सैससलेंग बुक एं जितनी भी बैश सेलिक हैं पर जो भी प्लाइब हैं उनकी सारी डिटेलिदयों उनकी समरी पढलो उन उन सारी 100 वके ठीक्यकर आपके पास जहांदर टाइम North नहीं है तो मैं बोलूगा की सारी पढलो और आगर आपके पास आप दो if में और लेकर तो हम आपको एक साल तो आपको एक सालते रहे ख़ाया और थीक्स तो वो मतलब टोटल लाइप चिंजिंग बुक होगी मेरी मेरी बुक की दरा ठीक है तो आंगे बढ़ते हैं तो यह बोलूँ कि ऐसा ही नहीं कि आपने मुह उटाया इस बुक में क्या स्पिसल चीज़ है इस बुक में से क्या इंस्पिरेशन दे सकते हैं दो कॉपी आप कभी करन इतना भी मत है क्योंकि अगर उसमें कॉपी राइट ठोक दिया आपकी उपर आपकी घरवाल होगी पूरी फैमली की इतने भी प्रोपर्टी है ना जितनी भी प्रोपर्टी है घरवाल होगी सब कुछ बगजाए और वह ऐसा नहीं लागा थे एक लाग दो लाग का क्लेम सी जाओगी तो इसलिए मैं बुरूँगा कि आप जो भी ले रहा है ना उससे इंस्पारेड हो कॉपी मत कर तूदा कॉपी आपने छाप दिया है ठीक है और अन लोग के एगर कोर्ट्स भाड्स भी यूँज कर रहे हो न तो आप उन लोग की यूज करना जो से पहले 70 साल पहले थे क्योंगा सत्तर साल बाद कुछ ऐसा रहता है कि उनकी मरने की सत्तर साल बाद आप कोई भी कॉइज उज यूज कर सकते हो आप भगस स क्षार्स ज़ेंप से और जो भी जिसके भी आप क्रेडिट दे देना WHO कि समाज़ए नब क्रेडिट उनको नहीं वहाई से बहुत बड़ी दख्कत हो जाए है और आपने उनको प्रेड़िट नहीं दिया और आपकी लाइब पूरी बरबाद हो जाए है तो इसके लिए मैं यही बोलूँगा है कि डॉन्ट गो फॉर दैट इसमाज रहा है तो डॉन्ट कॉपी प्यूपल कंटेंट क्योंने इनकी लाइब में लिखा है इंस्पायर हो कि लेको कोई दकत नहीं है अगला थाड यूर पॉइंट अव व्यू देखो आपकी जो भी आपकी लाइब में जो भी पॉइंट अव व्यू है आपका जो भी तरीके से एसोशीट करके सही तरीके से बना के ऐसे लिखो कि आपका पॉइंट अब भी विल जा है और जो भी पड़ रहा है ना उसको सिंपल और सटिक समझना है आप क्या सोच रहे हो और आपके बताना चाहते हो और आपका मैसेज के लिए नहीं रहेगा और आपका चोड़ी चोड़ी चीज़ीओ का ध्यालों कि आप फस्ट चेप्टर में कुछ बात करें और सेकंड चैप्टर में आगे आप उस फस्ट चैप्टर की बात को नेगली जिविल कर रहे हो मतलब ऐसा नहीं करना चाहिए आप पहले पहले तो बोला हो कि सबढ नहीं कहाना चाह ताइक लीप पर उसको ही देखते हुए पूरा काम कम्प्लेट करना जो भी आपका कम्प्लेट है तो आप पर उसको पीचे रह जाओ है ठीक है तो आपका पॉइंट अब व्यू टुदा पॉइंट होना चाहिए अगली लाएं कि एस्टैबलेश तक कि एस्टैबलेश घ्रियोर बर्ग का सब्सक् Aur 수 Flynn को पिकले अगले तो इस्टैक्स तो इस्टैक्स Все दो चुप आकर चोबीं अवर्ज कन छुझे आपको मन में चन टिया रहा है ये अविक जाना चाहिए अरे ये विक अम्रें इसमें ये भी डाल देता तो यह थोड़ा कुछ पॉइंट है ना आपकी बुक में आप इसा पेज ले लेना ठीक है तो इस बात का में ध्यान लगना आप और यह नहीं करोगे ना तो बहुत दिक्काद हो सकती है आपके साथ क्योंकि आपका में टार्गेट ही क्लियर नहीं है न तो परकास होगा ठीक है तो अभी यह सारी चीज़ स्टाट कर दकते हो यह चार पॉइंट थे जो मैंने बताया जो आपको बिसेज द्यान रखना है बुक को लिखने इस पहले अभी लिखना है चालू कर दकते हो जो भी आ आउटलाइन यह सबसे इंपोटेंट है जासकि मेरी बुक की आउटलाइन है सबसे बड़ी हैडलाइन है जो हेडिंग है जो टॉपिक है वह हाव टू बीट यूर हैबट्स जो आपका यह टार्गेट क्लियर होना चाहिए जो भी आपका यह ना इसे क्या बोलते हैं है है आ सारी बात है आपको ध्यान रखनी है तो चलिए आएंग बढ़ते हैं है कि चूज योर इस्टोरी स्ट्रक्चर दो किस तरीकित आपकी स्टोरी है ना उसका इस्ट्रक्चर आप क्लियर कर लाओ पांच पॉइंट में देखो मैं आपको बताता हूं अगर आप कोई अगर अगर साथ और में आपको अगर से अगर स्टोरी आपको तो में पांच या दस करते हो पांच पांच इस्ट्रक्चर दाल डखते हो ठीक है कैसे रोड़ो की कैसे इस्ट्रक्चर इंट्र। सब्सक्राइब कर रहा है और जो भी इस से जो भी अपना काम करता है जो भी उसकी फोल्ड में तो सॉल्ट करके आने बढ़े लिए तो रहते हैं कि पांच श्ट्रक्चर डालताकते हो तो यह मैंने बेसिक बता दिए आपको के आपके सत्रिके साबकी स्टरी में श्ट्रक्चर डालताकते है जो आपकी बहुत बढ़ा रोल प्ले करेंगे और आपकी स्ट्रणी में इस्ट्रक्चर नहीं ना तो बहुत पीछे रह जाओ गया ठीक है इस्ट्रक्चर टूदा पॉइंट होना चाहिए अगरे बात पर आते हैं चूज यूर इस्ट्रक्चर मैं आप बताई दिया ठीक है क्रिट आउट लाइन होई यह अपनी पॉइंट भी होगे अपना ठीक है अगला आते हैं ना इन्थ पिक और राइटिंग सॉप्ट्वेर टू राइड फास्त को अगर आप लिख लिख कर बुक में या फिर आप उस या पर कोई फियर में आप लिक राई है या फार या पर डाईरिम में लिख रहा हो आपकी लोट लिख को आप लिक रहा हैं तो उसको कम से कम एक साール urine लागेगा और एक महीना उस्को इबुक पर में ए पीडिया या पैज पर डोकुमेंट के फॉम में जो भी Google डोकुमेंट रहता है उसको कर्मट करने में एक महीना बोला गएगा तो ऐसे करके आपको एक साल तीन महीना लग जाएगा आपकी बुक को पबलिस करने में तो मैं इसके लिए यही बोलों कि आप डारेक्ट ही आप कोई एप चूज कर सकते हो ठीक है जिस पर मैं आपको देख रहा हूं अगर इदर देखता हूं आपको मैं आपको देखता हूं ना लैप्टॉप में तो उससे क्या रहता है कि मेरी आपके जो भी आई-कॉन्टेक्ट रहता है वो आपसे नहीं बन पाता है इस लिए अपको यहां पे दुक की मैं आपको यहां पे दूओको देखंगा तो सही देखंगा ठीक है ऑई सैड़वगा मैं आपको कि यहां पर आज सर्प आपके परीसिए देख रहा है मुझको यहां पर ठीक है तो इसी बात पर आप सीबसजित सब्सक्राइब बता ने कौन से सब्सक्राइब तो मैं लेकर रहा था तो मैं थीजिए तर फेस्ट गूगल डूगमेंट लेफ्ट आप असमें माइज मॉबाइल है टीक है और नोट्स करके रहा था अपना मॉबाइल का इसका अप्लिगेशन उसमें भी यूज किया है ठीक है और थार्ड अपना यह पीडियाब फों में अपना यह गूगल डॉक्त अप्टर था ठीक है तो पीडियाब फों में convert करके उसको मेरी गूगल ट्राई पे अपलोड कर देता था जो भी ज़ना भी तू दपॉइंट हो चुका है उसको अफलोड करके कर देता था मैं ठीक है जिससे की अमेसा के लिए वह कंटेंट रहा है बाद में कॉपी करके पेश्ट कर दो अपना जो भी यहां पर भी इंप्रूब करना है यहां पर भी कुछ करना है अशुशियेट ठीक है तो ऐसे करके मैं मैंनली मेरा जितना भी परसंट था 80 परसंट काम था मेरा गुगल लोगमेंट से ही हुआ है 20 परसंट अधर एप्स मैंने यूज़ किये थे ठीक है जमाने के लिए एडिटर आयर किये था उसने थोड़ा सब को जमा दिया था उसने कुछ पांच से शहार रुपे करीबन करीबन एक पेज के कुछ करीबन करीबन 200 याड़ाइसो ले दें एक पेज के और चांदा रुपे चार्ज करते हैं इतना मुझको ध्यान नहीं पर उसने पूरे पांच एर लिए था अपने बुक के बहुमेला ओला 1445 पेज हैं कि दो आंग बढ़ते हैं ठीक है तो क्या करता आपना सॉप्ट्वेर चूज कर लिए अपने कौन सा गूगल डूकुमेंट तो उसको क्या है कि गूगल डूकुमेंट जैसे याप चूज करते हैं उसमें बोलने का भी option आता है जो भी आगर आपको रेंडम थॉट आ रहे है अपर कोई भी आपको चीज सुनने को आ रहे है अपकी दिमाग में आ रही है तो आप उस नोट्स बाले रहे जो भी आपके नॉर्मल पोफल में रहता है नोट्स में आपने कलेक्ट कर दिया कि इस चेप्टर में में यह यह लिखने बाला हूं रेंडम को अटाया बो लेक अपना जासके गुवल डोगमेंट अब जब भी टायम में आपके पास तायम नहीं है अंगलेस में लिख सकते हो बाद में करेक्ट हुआ है पहले आपकी बुक को कम्रेट करने पूकस करो पर दुखर आपन रहे ना उसको करेक्शन करें पर एडिटिंग होई गी पर दौर अपनी बुक को कम्रेट करने पर वबस करो रहे हैं ना उसको कम्रेट करने पर वो सारी प्रोसेश में भी आएंगे अपन ठीक है ऑड़ और और चेंट यह सबसे में मैं आपको भोलना चाहूं गहता कोच जैसके अभी यह देख रहा हुँ ना तो अगर आप अभी इसको दे पर दिक्कत कहती है नहीं प्रॉबलम आती है इसके बाद क्या होगा इसके बात क्या होगा तो यह सारी प्रॉबलम में क्या होता कि आपको एक पोच की जरूलत होती है जो भी है आपको खुछ हैं मैं आपको रिकमेंड करूंगा मैं मैं में इंटर मनी सर नहीं को मैं करूंगा कि मां मेंटर उन्होंने मेरी हल्प की थी ठीक है और और एक और कूं थे आर लाइब कर कोई थे उनकी ट्रेनिंग भी बड़ी हैं वह भी वोक्त्रेटिट द हएइं और यह पर आप मुझेimas प्रोग्राम में प्रोग्राम में जाना लोगों की एलप नहीं करता हूं जब तक उनकी एलप करता हूं स्टार्टिंग से एंड तक जो भी उनकी बुक का टाइटल होगा टाइटल से लेके एंड तक मैं एलप करता हूं बंटुबं गाइड करता हूं मैं तो इस कोचिंग के इस प्रोग्राम के जाना नहीं दस आयार और पे चार्ज करते हैं जब तक बोग कंप्लेट नहीं हो जाती ठीक है तो सारा पीमेंट तो एडवांस जी होता है फिर मैं आपकी पर्सनली एलप करने में जो भी आप लेखर रहें न उसको मैं स्टार्टिंग से लेड़े कि जैसके मीरी बूख है न जैसकि स्टार्टिंग से लेके एंड तक मैं आपकी से पड़ना फॉब्लसिंग ताक है और पबलसिंग की ऊपर आपकी पडिदुम पड़िषाइड कर एग करवागी उ सब्सक्राइब करें तो इस लिए कर आए घुए विए तो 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 ठीक है इसे प्रविश्ट होती है तो यह सब कुछ मैंने चुखा है जो मैंने चीखा है जो मैंने डेड़ लाग रुपे बुक में पब्लिश करा कि वही तो वही सेम पब्लिश हो जाए लग लाग पच्छे से 30 रुपे तो ऐसा करके उठता है तो यह सारी चीज़े आपको सीखिने को मिलेगे तो एक पर्सनल कोच रहे है ना तो यह कोई ओनलाइन कोट नहीं है अगला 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 पॉइंट जितो इसके लिए आप मेरे नमबर ले तो अभी यह मेरे टीम करेगी तो इस नमबर कोड़ सकते हो ठीक है अगला आते हैं अगला अगला आते हैं इस्टेबलेज का राइटिक रोटीन जोगी आपका रोटीन है ना पीक रोटीन कर लो गींगोषको अगला मेरे मेरे पोगली की लिए तो मैं तो इस ना डैस्परेटी हो गए आता यह थो चुझछ चोड़ दिया तेब एल्ग को क्प्रेट नहीं दी ना मेरे पास रो मेंटिरियन था लग लग चार निपान्च मेरे पास रो मेंटिरियन था बहुत सारा करी मेरे पास कितने थे था करी मेरे पास रो मेरे दायरी लगता था मेरी तो मेरे पास रो मतिरियलता उसको सही नहीं कुछ लिखना था मेरी बुख क्मांडो केम्प एंड हुआ तो मेरी बुख की क्रोमाटरियल तयार होगा है मेरी बुख में कितने हुआ थे 220 पेज मैं तू दपॉइंट रिया, मीनिंग्लेस बड़ को काटा, उसको समराइज किया, पर उसके तीन महीने बाद, हमने बुक पब्लिस करवा लिग दी, ठीक है, तो आंगे बढ़ते हैं, तो एक टाइम सेट कर लो, जैसकि दस से बारा, जैसकि अगर आप ओपिस में काम करते हो, इसक का भी काम रहता होगा, आपके बास, आपकी कमपनी का भी काम रहता होगा, तो इस सब को छोड़ने के बाद मैं आपको बूलूँगा, कि आप ऐसा रोटीन सेट करो, कि दस से बारा, रात को या पर एक गंटे डेली, डेली बुक लखो, तो अगर आपका पिक्स टाइम रहे बहुत पड़ा डेली बुक लखो, जिससे बहुत पड़ा डेफरेंस आता है, वह आप आपकी बुक को कमप्रेट भी कर पाऊगा, जल्दी से जल्दी और बहुत अच्छे तरीके दो को काम कर पाऊगी, ठीक है, अगला, कि एक सेट कर लो अपना रोटीन की, मैं इतने जिससे आप टाइम तो टाइम अपना काम कर पाऊगा, ठीक है, अगला पॉइंट, कंजीडर आया है, फोर राइटिंग इन यूरोप पॉन, एस बेल एस न यूर लैप टॉप और आपके पास आई पैड है, तो आई पैड में भी रहो, वह सेम एप आप आपकी कि अपकी वुक तो असे आए पैड यू करना तो आपके मोबाल में कर सको, आपके आइपड है अपका आएपड में भी आप कर आऊपके खान, जहां सक्क्राइब हो दुट है. जहां सक्ष़ own it अनुच्ण में क्या हुए तक लगी तो मतलब हुए पैड मैरे बुक, मैंने मोबाल में थे तो इस कारण से आदे हो गाया थे तो पर मैं सूचा की क्या किया जाए तो उसको लगो लगो खर सालम नाम उनकात मेर को तीन से चार देन लगए सारे मटेरियल को एक जणाय कट दे करने तो येôब के साथ तो यह पाइब आपके साथ भी होगा आप नहीं करोगे तो यह काम तो सेम आप यूज कर लैपटॉप में भी और एसवेल आपके मोबाल में भी और आइपड है तो आइपेड में भी तो उससे आप अच्छे तरीके से वह काम कर पाऊ जास कि मैं गूगल नहीं भी चुकी उसको पालाइट चैप्र पीछे जाके देखो अगर आपके साथ चैप्र कें प्लिट हो है और यह अपता हो चुका है और आपने कोई कारण सापकी बुक को नहीं लेका है और आप एट चैप्र लेगना चाहते हो तो उससे पहले एक बार आप रिवाईस कर लक्राइट चाहलों कर देखा हो तो आप श्टोरी बटा के जाऊए जो लिखना चाहते हो ना वो कभी लेकन है नहीं पाके यह मेरे साथ हुआ था ठीक है तो लगोलाव मेरे परिवार में दादा चीती तरफ परिवार में दादा चीती जब मैं जाँ पर गुड़ा था ठी बनाई सकते तो मैं नायन चेप्र थम्भू चबर को मैं लेख रहा था तो नायन तक तो तक तो मैंने टिक टाउक लिंगा पताथ फोन में था पताथ इस पार होगे थे तुर 15 दिन तक वैंने एठेश चली मेरे बगने के लिए तो फिर मैंने उसको दस चैप्र को लिखना किय लग लवर Bon害 ने इस ती तो फिर मैंने देटा कि तो इसके लिए मैं आपको बोलूगा कि आप टूदा पॉइंट तैयार करें श्टोरी रबाइज करें पर उसके बाद करें अगरा इपर पीटर रीडर पर उसके बाद आपके एक रूम नके यह तैयार हो गया फिर उसके बाद जैसके मेरे पास मेरे पास पहला कि उसके आप में लाउन्ज कर दी तिक है लवलग एकड़ी पर एक बार कंडेंस की थी तब हमारे पास थे लब लग 165 या 170 पेज थे हमारे पास तो उसको हमने इबुक की फॉर्म में लॉंज करती है तो इबुक ना इसकी तेस्ट रहते हैं जो भी यूटुब ने भी आपना इस्ट कर दें जो भी मुझा थोड़े एडवांस वीचर आ जा दें तो मैंने इबुक को ऐसे ही टेस्ट किया तो बहुत से मुझको एक बड़ी अरभी उमला और भाव मुझको बेकार रभी मिलता तो मैं बाव मुझको पर रभी मिलता तो तो थोड़ी ग्राम रही करेक्ट नाइक थी तो मैं जाता भी इस बुक में जो मैं गंटेंट है इसमें और इसमें चौतिस पेज़ाई है इस बुक में ठीक है तो इसमें 169 पेज़स से अमने इसमें बंग 34 कर दी जो भी सम्वनी दें गल इसमें जो भी मिश्टिक रहेंगे इसका जो पर्ष्ट एडिशन था अब सब्सक्राइब और कुछ नई चेप्टर्स भी एड़ होगे ना वह एड़ करके फ्राम और इसको बड़े लेवल पर इंटर्नेटर्टर इसके बैट सालिंग बुक का बनाने के लिए अगला है अगला है यह बहुत इंपोटन काम है या तो आप पांच एड़ेटर आइड़ कर लीजिए सब्सक्राइब दो तीन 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 आइड़ रुपे लेकर या फर एक ही आप प्रॉपेशनल एड़ेटर आइड़ कर लीजिए जो पांस से दस एड़ रुपे चार्ज करेगा आपकी बुक को एड़िट करने के लिए ग्रामर मिश्टिक से लेकर हर एक चीज उसके फॉर्म पॉंट ठीक है डिजाइन पैराग्राफ हर एक चीज को तूदा पॉइंट कर देगा वो पेज सेट अप हर एक चीज से कर देगा या पर आप वो यह दो से लेकर दो दो आयर वाले दो तीन अक कर लिए चार्पमाच कर देजिए उससे क्या होगा कि आपको बहुत जहन्दा सीखने को मिलेगा ठीक है और आपकी बुक का जो दिखता है वो बखता है वो इस टाइप का रहेगा ठीक है और एक ग्राफिक रिजाइनर भी आता हाँ हर कर दें करीमन करीमें आपको 10 डॉलर से 15 डॉलर कर लें आपके फ्रेंट और बैक के पेज रहता ना जो रहता है उसक प्रेंट लेटर बनाओने में अगर आप खुदी बनाओन तो उस लेवल के आप वीडियो एडिटर या पर जो भी रहते हैं उस लेवल की आप की डिविड नी तरफाऊगा आपके बुक से चलनी के नीए तो आपका मैंपेज रहता है जो बिखता है वो बिखता है यो परस दो करेंगे तो यह मात आप अमेसा दियान रहे हैं तो अगली बार आयरा प्रोपिस्ट राइटर तो यह अगली तक का आउट पॉस्टार्ट राइटिंग भुक से रिएटड आप अभी से ये काम परके आपके इना वी चालब कर पर लोगई थिक है अब इसके बाद आते ह तो थोड़ा देश्ट ले लिजी आप दो मेंट से स्टार्ट करते हैं कि दो मेंट कर रेश्ट लेजिए आप सभी ओके कि और पानी पी लिए और अगर आप ठक गए हो तो आप रेश्ट कीजिए कि और आप ठक गए हो तो रेश्ट कर लीजिए थोड़ी एक साइस कर लीजिए शूरी नमसकर कर लीजिये प्रयोग कर लीजिए जो भी आपको करना हूं कि आपके आत पर सी कर लीजिए और आप यूटूप देख रहा है थोड़ा रेस्ट लेली आप यूटूप देख रहा है उस वीडियो गो थोड़ा रेस्ट कर लो क्योंकि बहुत चांदा कंटेंट तो अब दो वंटे खताम हो चुगे हैं कि दो घंटे का साम हो चुके हैं चले तीसरी घंटे के लिए श्राट करते हैं और अज इसके बाद सिर्फ दोई पॉइंट वचें कि हाउट टू पब्लेश यूर वॉक इस पॉइंट में बात करने जारें कैसे हमको अपनी बुक को पब्लेश करना आना है और इसके बाद फिर हाउट टू से लिए और अपनी को कैसे सेल करना है तो हर एक चीज़ बात करने बाते हैं यह कर दीजी और एक काम करें इसको सेर कर दीजी और मैं आप जतने भी आधी इसको अटेंड कर रहा है यह 40 प्लस फ्यूपन तो मैं आप सभी से यही बोलूँगा कि इसको आप जैसे यूटूब पे अपलोड हो जाई जो भी आपको आपका रह चुका है उसको एक काम करना कि इसको यूटूब पे जो भी बीडियो पब्लेस हो आई ना कम सकम आप दस लोगों को सेर गलना कि वह इसा इतना फ्री कंटेंट देना है तो कुछ तो वेल्यू करो हमारी कि चलो ठीकर आंग बढ़ते हैं कि फस्त कि पब्लेस बॉक करने के लिए कि गैट यूर पहले तो द चीज या पर देखो एजनसी को आप करिवन करिवन कितने हैं कि 25 रुपे दोगे मिनियूम चार्ज करेगी कितने है कि 25 रुपे चार्ज करेगी और पर उसमें से वह आपको 30-40% हर एक बुक पर रिवेन्यू देगी ठीक है जो भी रहता है ठीक है या पर आप खुस्ते कर सक तो यह सेल पबलेश्ट सेम थोड़े आप थोड़े आपके रुपे भी कम लगें और आपको फायदा भी जानदा हुआ तो मैं इसके लिए रेकमेंड करूंगा कि आप सेल पबलेश्ट करो बुक को ठीक है जो मैंने किये और जो मैंने गलती के इम वह भी वाताउंगा तो एजनसी देखो बहुत देखो मिनिममम आपको कम सकम 30-35 रुपे या 25-35 रुपे मिनिममम चार्ज करेगी एक कंपनी आपसे और मैंगी दो में एक लाग रुपे तो पहला कि आप स्टार्ड करो कि जो भी बुक है न आपकी तो पहले तो आपकी बुक को कंप्रेट कर लो मैं आपको बुला पिलाइट पॉइंट पाक्त अपने एडिटिंग कर लिए ता ठीक है बुक को कम पेट कर लिए अब वोक को हर से इपाली कर लो उसमें कुछ भी रहना जा कि यहां पर प्रोब्लम पर प्रोल्म हुए यहां पर नोब्लम होई सकेन्ट ऑप और लुप कंप्र कि यह सबसे इपूर्ट काम है आपको पबिलिस कर रहे हैं ठीक है पर्चेस और इसबीन नमबर आपका जो भी इसबीन नमबर है वह आप पर्चेस कर लो ठीक है यूटूब पर दिख लें आव टू एपलाइप और इसबीन नमबर और आप एक एजनसी के तुरू करते हो तो आपको लव-लव 15 से विजन में आराम सबसे जाएगा और अगर आप खुद इसबीन नमबर के लिए अपलाइप करते हो तो इसमें मुझको लव-लव ढाइए मिन लग्या है तो मिरे इसबीन नमर को आने में यह आईएजबीन नमर यह यह जहां पर रहता है उसको आने में तो यह एक बड़ी दिक्कत है अगर आपको सेफ लाए करोई ना और सही तरही है सब कुछ सकर पाई तो तो आपको 15-20 तेन में मिल जाएगा यह पर कोई डोकुमेंट रह गई यह पर आपको सेल्प करते न तो लग लग एक महीने लगे दो दाई महीने लगे जाती है और अगर आप कंपनी से करवाते हैं तो यह तो अगर आप एजिंस कराओन तो आटोमेटिकली हो जाए तो जैसे ही आपकी बुक लेगना चालो करो आ को सी दिन आप आपकी के नेम का आज बीबन करा अब कर देना हो ऑट अडिनक पर नोब्ला करतीं तो आपको त्रवह दिन को भले जो हम और गए यह कंप्स बुक होगे तो अब तरम की आपकी नमर दाइसनु नहीं क्याओक आपका व अंब्क लेश्मात अ क्या緘्ञा आत कि कि मेरे बुक करता हूं कि मैं इस बुक को लग रहा हूं तो इस बुक को मैं लग लिए तो के हैं तो ये एक बात कि आपका इस्पीन नंबर आप अच्छे तरह की जैप लगा है यहां को यूटुब पर वीडियो मिलाएंगी या उप्लाइप पूराइप पर एक प्रॉप्साइट मिलेगी आपको उस वेबसाइट पर जाके आपका आधर कार्ड लगेगा पैन कार्ड लगेगा ठीक है आप आपकी बुक का नेम लगेगा थोड़ी डिस्क्रिप्शन लगेगी उसकी और क्या दो चार चीज़े और हैं वो आपका नेम ठीक है आपका कोई को उथर है तो आप जिसकी एल्प कर रहे हो आपका एडिटर अगर आपका एडिटर है तो यह पर आप सेल्पब्लिश्ट कर तो आप खुद का ही नम डाल देना ठीक है और आप कहां के रहने बादे हो अधर काड लागेगा ठीक है आपका करने बादे हो किया क्या इंप्लेंट सी है यह मैं चीज़ें यह उनलाइन एक्प्ला हो गया था कि कर आणир पणार पर्मेंट कर अब्सक्तूं सब्सक्रिंस ग कि अधिक है यह फिर आप आप की और गम क्या रहता है उसका मतलब कहां से पावल रहा रहा है क्या कर रहा है और आपके जो भी आप ग्राम के लिए आपका बॉक का डियान यह फ्रेंट और बैक जो दोनों पब्लेश कर वाद करते हैं ठीक है दोनों पेजे चाहिए आपकी एक दू चेप्टर कंप्लेट हो गए आपकी बुक के तो आपका बुक का डिजान है ना बुक का कबर आंगे बनवा लो बहुत अच्छी तरीके से बना लो और आप उसके और आपका प्रेंट और पेज मन गए ना तो उससे आप आपका प्रमोशन भी कर सकते हो ना प्री पोक प्री उकसा लिंग कर तक्ते हो और आपके आई बेंबर को कि अपिलाई कर दो ना तो आपको दोनों पर धाल तक है चलो आने बढ़ते हैं कि आधा जाए का युझा कौने कि फोकस आंड तो सबसे में को ना कि आपको बैश्च बनाने ना तो आपको कवर के प्रेंट और बेक पेज को दोनों को अटरेक्टिब बनाना हुआ आपको एक graphic designer को higher करना है और उत्ते लेट जो आप चाहते हो जितनी भी आपकी फील्ड में जितनी भी extraordinary book हैं best selling है millions of copies sold out हो चुकी हैं उन सबसे inspiration लेना उन सब के cover design देखना और क्या आप आप add कर सकते हो क्या आपके कर सकते हो क्या आपकी DVD ला सकते हो आपकी सब कुछ लगाने के लिए बाद करना क्यूंकि आप देखोगी ना कि जो best selling book हैं उनके cover सारे different रहते हैं और थोड़ा और आप पैसे normal book के देखोगी ना तो वो मतलब नार्मल book रहती है है Amazon पर डाली रहती है वह Amazon पर और बहुत सारी बुक्स जो कभी तो पांच-देस-पचास मुस्किल से sold out होती हैं तो उनके पीछे कारण क्या रहता है कि उनके cover design बहुत attractive नहीं होते हैं तो इस बात का ध्यान राखो जो दिखता है वो बिखता है सब से important ठीक है और अगला फिप्त find a book distributor जैसे कि आपकी book publish हो चुकी है ठीक है अब आपने book publish कर वाली self-publish हो चुकी है सब कुछ हो चुका है ठीक है तो अब क्या करना आपको selling में यह आगा है यह pre selling में आगा यह सारी चीज़ है ठीक है ठीक है find a book distributor जो आपको distribute करता के आपने इस पार प्लिस कर वाली जो आपकी डिस्ट्रीट करता के फीस्बूक पर इस्टेग्राम पर ठीक है अगर आप खुती करोग ना तो आपकी वेबसाइट पर भी तो एक डिस्ट्रीटर पाइंट पर जो आपकी सारी बुक तो मैनेज करें सेलिंग से लेडियो सब का चूर अर एक चीज मेनेज करें अगर आप खुती करोग ना तो बहुत टाइम लग जाएगा उस चीज में तो बहुत लेवल का बहुत टाइम वेस्ट होया आपका और भी नहीं कर पाऊगी तो इसके लिए आपको एक ही चीज रिगमेंड करूं क कि आप एक डिस्ट्रिबूटर फाइंड कर ला तो जो भी पांच परसंट दस परसंट लेगा तो बोसको नहीं रुपए दे देना और वो आपके लिए आरेक चीज काम करेगा पैकेंग से लेके आरेक चीज तक डिस्ट्रिबूशन तक जब तक जो भी जैसे योडर आगा वो सब कुछ देख लेगा ठीक है सेक्ट मार्केडियर बॉक दोखो आपकी बुक को मार्केट करना चालूगा रहा जैसकि मैंने मैंने सबसे बड़ी दल थे कि कि यह मेरी बहुत बड़ी मिस्टिक लगती है मुझको कि मैंने मेरी प्रीबॉक कि नहीं करी और मेरी कर ले तो मेरी करीबन करीबन 200-500 जो मुझको श्ट्रगल करना पड़ा है स्टाइडिंग फेस में कि 200-200 बोग मुझको सेल करने में बहुत टाइम दागा जैसे मेरी पवले सो इसके बाद और मैं 200 से 200 या 500 प्री सूल्ड आउट कर देता तो मैं रुपे भी बना पाता अच्छी लेविल पर ठीक है और इतना श्टगल भी नहीं करना पड़ता मुझको तो प्री बुकिंग का आपको में ध्यान लगना सेवन बी रियलिस्टिक जहांदा उम्मीदे मत करो डॉंट और एक्सपेक्ट तो यह ओवर एक्सपेक्ट ओवर रेटेट चीए मत करना इस्टाटिक जो भी आप करो तो तो तुद्ट रहो तो इस चतने जहांदा फ्रेंड बनाओं आपकी बुक्ते नहीं दोस्त बनाओ नहीं लोग से करो या पर आप बड़े-बड़े लोगों से भ आप बूल कर भी आप कर सकते हैं या फिर आपकी जो भी फिल्ड में सब्सक्राइब करते हैं तो ऐसे करके आप जदने जांदा फ्रेंड बनाओगे ना फुद नहीं जांदा रूपय कमा पाओगे अगला नाइन्थ अगर आप अपकी खुद की पब्लिस्ट कर बाहर है तो आपको सर्फ श्टाटिंग फांसो बुक के लिए जाना साई यह मैंने भीकलते की मैंने एक हजार बख पब्लिस्ट कर बाल ऑसमें मेरा बहुत बड़ा एमांट चला गया और मुझको श्टाटिंग में पांसो बुक प बीटर टेस्टिंग में क्योंकि एक बार आपकी 500 बुक्स व्लाउट हो जाएंगी अगर ना भी व्लाउट होई तो लेता लगे जान रहीं पांस व्लॉक्त होती हैं अपनी ठीक है तो आपको बैसे इस्ट्रूट कर देना अगर आपकी 500 बुक्स ठीक है तो आपको क्या है कि कि दुबार आप पॉब्लिस करवा सकते हैं और आपने यहारी पॉब्लिस करवाजी डारेक्ट तो इसमें मिश्टिक होंगी या फिर आप एजन्सी क्याम करवागो ना तो प्रिंटर रहता है ठीक है तो इसके लिए मैं आपको यह की बात बुलूँ कि आप स्ट्राडिंग प्रिंग 500 पेस्ट बीटा पेस्ट में यह हमारे अपस्ट अडीशन है तो इसमें पन तौल देंट अपने बुक पर बॉक सिंग करवाई है तो इसमें हमको क्या तीने को मिला यह नहीं को स्ट्राडिंग 500 गरवान जी इसमें क्या थोड़ी चीज होगा है कि कुछ आंगे प तो अब हम अगली बार रहेंगे ना इसको पूल तरीके से अब इसमें हम दो जो भी चैप्टर था ना उनमें बहुत सारा कंटेंट एड करवाने वाले हैं तो लाओ लाओ बन 50-160 पेस्टी पेज़ेस हो जाएंगे इस बार अब अगली बुक पब्लिस करवाएंगे तो और 200 भी हो सकते हैं सेम पेस्टेंट करवाने वाले हैं तो जो भी हमने कट कर दिया था और सोड़ा एक्स्ट्र अपचा के रखा था कि जो भी मिस्टेक होंगी वह सब कुछ सुदार नहीं के पाद इसमें और भी कंटेंट एड कर देंगे फिर वह सेकंड एडिशन आगा तो बहां से डवल्मनी हो जाएगे हमारा सेकंड एडिशन आगा पर उसकी हम प्री लॉंच प्री सेलिंग भी करेंगे जो हमने पहले मिस्टेक की वह उसमें नहीं करेंगे तो इस तारेंग में आपको 500 कॉपी ही पनवानी है है में एक बार पाउंस कॉपी पन गई तो अपका काम हो गया ठीक है अधिश्टिब्यूट आपकी गाउं में आपकी डिस्टिक में चो भी करवाओ ठीक है कोचिंग में जागे एन एनाउंस करो सेमिनार लो ठीक है और लाइब्रेरी में जाओ और नॉर्मल से आप है उस प लोग को बोलो है जिसके मैं बोलू कि है हलो बना प्यूपल माई बुक इन लाइबरी यू कन गो एंड बाय दिस बुक जो भी आपकी बुक है मैं ऐसे बोल सकता हूं का आउफल मैं अगाल हम गोड़ारा अगर आप गुणा में हो और ने बुक को बाइ करना चाहते हो और एक इस्पेसल डिस्काउंट चाहते है तो आप और जो भार की लोग है वो ऑनलाइन करेंगे और जानतर स्टार्टिंग में अपना लोग ही भाय करना चाहें क्योंकि वार वो देख लेंगे और उससे ट्रस्ट आ जाए तो इससे आप आप आपके पड़े लेवल पर बुक्स वाउट कर सकते हो तो यूटूब के लिए यूटूब के लिए यूटूब के लिए आपको कंटेंट सहीं लेवल और जो भी एक्ष्ट रहें तो इसमें जो भी दिल्गंटे एक्स्टर रहेंगे वह आपको सब करें बारक्षोब में अभी जो लाइब चल रही इस पर आपको बोड़ गंटे बिलेंगे तो यह लाश्ट है सब्सक्राइब करें तो इसको अपन 15-20 मिट में सौट आउट कर दें तो इसके बाद जो भी मैन है वो सिर्फ अपन करेंगे कॉशन आंसर की जो भी क्वाइब एक गंटे डे गंटे तक सिर्फ अपन कॉशन आंसर करेंगे मैं और आप आपके जितने भी कॉशन है आप मुझसे भाइब पूछना मैं आपके सारे कॉशन के आंसर करूंगा ठीक है तो आँगे लाश्ट पॉइंट इसको बात कर लेते ह आपके लिए बच्चे के लिए तीए यंश्टर के लिए वह आपके ठीक है और आवगे आपके सेल के लिए तो आपको पड़ेगा जो बिजनेस करने चाहते है जो बिजनेस में है कुछ बड़ा करना चाहता है तो बहुत ठक है ठीक है तो इस बात का आप ध्यान रखें आपको डिसाइड करना है कि कौन आपकी बुक पड़ने बाला है आपका यह राएगा ना तो पॉटो मेंटिक यह आने पड़ जाएंगे बात इसका बात को भी देखो अगर आपकी प्राइज है तो इंडिया में देखो तो आप 10 डॉलर प्राइज रख रहे हो साथ सो से 800 रुपे तो हर एक बंदा पाय नहीं कर पाए इस बात को देखो अगर इस्टुडेंट है तो अगर आप आपकी प्राइस तो डॉलर से पांच डॉलर रखोंगे न तो अटोमेटिकली हर एक इस्टुडेंट बाय कर लिए और ठीक है क्योंकि वह पापा से बोल कर भी करें कि जानतर इस्टुडेंट खुद ही पाय करते हैं टीनेजर रहते हैं वह जिनकी पास इतनी पॉकेट मनी मिल पाती पांच डॉलर दो डॉलर तीन डॉलर और आपकी कॉमिक वोग है तो बहापे आप इस वाद को दियाना की कि आपकी प्राइस उसी तरीके सेट करें और आप दिखो जसकी बिजनेस से कि प्राइस की प्रॉक्त कैरें हुआ पीज़नर गतरुस्बाण घशे से लिफितने उस दो डोर देखिए उनकी प्मतुरों बंद यीँज नियुकिति और दो Almost कि दो बात का दियान मतलंगे न आपके बॉक बेल्यूबल्टै आपको 10 डॉलर से मिनीममई प्राइज रखना हो गी तो तरीके के आपको कम्मुइटी को कि सब्सक्राइज करेंगे गेज़िए वह ही बाय करेंगे कि इस टरीके की कम्मुइटी ही बाय करेगी इस बात का धियान लखना है तो आपकी Community Decide करेगी आपकी book की price क्या होगी मतल Makes Everybody के साथ सरा कोगे ना तो आपकी book के चांस है चांदा सिल्ड होने के आगए प्राइस क्वार है आपकी ठीक है तो मैं आपको बोलूगा अगर आपकी Comic book है तो दू डॉलर से लेके तक प्राइस रख सकते हो ठीक है यह सारी दू डॉलर से लेकर आपकी साइस फिक्षन और यह सारी चीज़ रेल अगर आपकी वोग है जैसकी सेलफ हेल्प मोडिविशनल इंस्पिरेशन कंटेंट हाउ डूब लीना तो पूस्पूक की प्राइस रख सकते हो 10 डॉलर से लेकर और आपको तरीके बायर भी चाहिए ठीक है उसके लिए थोड़े आपको एड़ भी करने में थोड़े मेहनद भी करने होगी पर पहली बुक की मैं आपको यह बोलों कि आप पहली बुक की प्राइस दो डॉलर्स लेकर 10 डॉलर की बीच में ही रखें ठीक है अच्छा थाड ठीक है तो मैं इसको जहां पर सॉटाउट करता है हूं चल्दी तो create a sense of urgency जितने ही urgently हो सके वो काम urgency create करो और आपकी urgency होगी तो automatically लोग आए करेंगे कि अगर आपकी urgency क्रियेटिंग कर पाऊगे तो बुक की sense नहीं नहीं पाएंगे कि अब आप बुक देचों के ओपर कुछ फ्रीवक देगें पांसे दस प्रीवक देना उनकी टेश्टिमोनी करेक्ट करना और उसके बाद जितने भी बुक सोड़ आउट हो रही ना उनसे मैंने बोलो करो टेश्टिमोनी करेक्ट करो और उसके एड्स करना चालो करूं करूं फेसबुक एड्स जो भी जितनी भी होसा गया अतने प्रेस्ट कर सकते हो अजार रुपे से प्रदीर जीर करके बज़र बनातना चालो करो क्योंकि आपकी मनी एर्णिंग होती जाए जितनी जांदे तो आंगे बढ़ते हैं तो इसमें देखो अगर स्टार्टिंग में आपको क्यारा करना है आपकी टेस्टमॉनी के बनाने हैं तो इसमें अपको बनाने है ठीक है क्यों पढ़ना चाहिए तो आपको इस बुक को जरूर पढ़ना चाहिए तो बुक भाय करने के लिए तो ऐसे करके आप आपकी बुक की सेल्स डबल कर सकते हो कि मरू ऑफ फॉपक्राइब चाहिए और रेकोर्ड करके एड्स डन करना चालो कर सकते हो आपके इससर सेल्सी सेल्स कप जाना है चाहिए तो ब्यूत क्या जा सकती है कि पहले विस्तार प्लिि नहीं होगी फज़ा तब तक बुग पाय निकरेंगे प्रोच देम उन देर लेविश जिनकी जितनी ओकाद हो उनको इसाब से बताओ अगर आदमी को इंगलिस नहीं आती तो आपकी बुक पिंच मत करो अगर आपकी बुक इंगलिस में कॊंशा कि मैं मेरे गाओं में रहता हूं ठीक है मैं में मैं ब्रीक्त को बाय करने की बोले लोगों से तो हमीइड़ा का क्यूं वाऀ नहीं करें ठीक है ऐ जो है इनको इंगलिस आती नहीं लाव honár में पुलते हैं तो बहुत चांदर टाइम हो चुका है लग लग धाई गंटे हो चुके हैं और अपन कोश्चिन सेस्ट इस्टाट करने वाले तो कोश्चिन सेस्ट इस पर ले मैं आपको बनूँगा कि अगर आप तक यह सारी हो चुके यह बात है तो ठीक है अब अगर आप पंटू वन प्रोगार्मिंग बात बता देता हूं कि अ अगर आप चाहते हूं कि आपको करने से लेकर कंप्लीट करने तक तो आप अधोल कर सकते हुमारे कोच मलब हाउ तो बेकम ओधर कोच में रहे यार है और मारे कोच करने करता है क्यों काँच है अगर हमारे कोच पर में दूप प्रोग्रम में एक साथ दो कभी ब्लटर नहीं राता है कि परफना की सजेश्ट करता हूं तो मैं बाट वान हो जिसनी इन बढ़त दर्जा नहीं ही वो मेरे और आपके बीच मेरे और थार्ड पार्टी कोई भी इसको नहीं करेगा ठीक है मैं आपको सजेश्ट करूं और गायड करूं मोई इसमें छोटे चोटे और बड़ी बाद कर जो भी आपको प्रॉब्लम आएगी पर बात के करेंगे इस सारी पॉपिक पर ठीक है तुमको मैं यूट्यूब से एसले के जहें तक मैं आपकी को पॉप्लेसिं तक कंप्लिट करने तक हर एक चीज़ बात करने बता हूं तो यह सब मैंने था मैं आपको बताया है बहुत श तो अब मैं इधर तो इसमें देखूंगा ठीक है तो अब आप से आई कॉंटेक्ट नहीं पाएगा मैं आपके कोश्चन पूढ़ाँ ठीक है तो ओके तो आपके कोश्चन भी पूछ सकते हो जो भी आपके कोश्चन से और पूछो में सौनी कूछ रही कि क्या मुझ को मेरी क्या वक को लिगने के लिए कि कोई अ कुए टरी होने चाहिए गया अका ये ये आकष्य नहीं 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 मैं आपको बताता हूं आपको ढ Teaching के के लिए आपको जो भी आपको पड़ाया जसितना भी आप सब्सक्राइब के पास experience है तो आप लिख सकते हो आप कोई ऐसा तोड़ी लेख रहा है कि मैडिकल की फील्ड में लेख रहा है आप कॉमिक बुक लेख रहा है उसके लिए क्या experience है उसके लिए कोई experience नहीं आपको content होना चाहिए के value अभी कोई 14 या 15 साल गाया बच्चा उसने अपनी फिस्ट लगी है 12 साल गाया साधी अमेरिका के बच्चा है 12 साल को उसने अपनी फिस्ट बुक लगी थी और वहां से रुपय कमा रहा है उससे कमा रहा है ठीक है तो ऐसे कोई बड़ी बाद नहीं है अगर आप 14 साल के तो को भी लेख सकते हो ठीक है कोई MBA नहीं करना है ठीक है ठीक है अगला कोश्चन कि आइस्पन नंबर को कैसे अप्लाइब मैं बता है आइस्पन नंबर को आप यूट्यूब पर दिख लो और अपका पैन कार्ड चाहिए ठीक है ओके और आपका नेम और आपकी बुक के प्रेंट और बेक कवर पेज़ ठीक है कि मैंने मेरी बुक का पबलेस करवाई कर वाइए चरण करों टीक है मैंने मेरी बुक पबलेस कर वाई थी अधी अधी दो मेहिने हो चुके आप कि हुआ हको मच मनी यह मैकिंग आदा नहीं कोई जाना नहीं पर ठीक ता अलब एक स्ट्रीम आफ इंकम हो चुका है तो पैस्ट मंत पे लग लग उससे अर्णिंग हुई थी पांच अजार और इस मंत पे दस अजार और इस मंत का आने वाला जो अगले मंत इस्टाट हुआ है इसका पता चले कवाएगा तो तो कि पंट्वन प्रोग्राम की प्राइज क्या है अब यह आउट वेकम आउतर प्रोग्राम की कोई जानदा प्राइज नहीं है ठीक है उसकी सर्फ 10,000 प्राइज है उसमें सब कुछ सकाए जाएगा आपकी बुक कैसे स्टार्टिंग से लेके एंड तर याप कैसे आपकी बुक होगी हर एक ची मैं आपको बन टू बन प्रोग्राम में दूगा और इसकी चांदा प्राइज नहीं दसाजार रोपे प्राइज है ठीक है आपकी बुक भी तो पबले सोभी है वाईसे आवाइसे आवाइस संतुस जी संतुस जी बुलना है 10,000 रुपे बहुत चांदा है कम रुपे करो वाईसाब तुम्री बुक भी तो कंप्रीट हो रही है तुमारी बुक भी तो कंप्रीट हो रही है ऐसे ही थोड़ी तो मौतर बन जाओ वाईसाब तुमकों भी स्विखने मुले तो कि मैंने अगर आपको यहां पर बुक मेरा कद है कोर्स बिंच करने के लिए यहां अगर आपको मैं इसना भी बता दिया आप उसको बहुत कर रहो है ना तो भी आपकी बुक को लिख लोगे अगर आप जल्दी करना चाहते हो दो से तीन महीं में आपकी बुक कम्प्रीट करना चाहते हो और जो गलती मैंने नहीं की जो मैंने बहुत सारी गलती की बहुत जाना मेरे मतलब लाओ लाओ अई इस पेंड बन लेग थार्टी फाइप ताउजेंट जीरो से लेकर एंड तक जब मैंने बुक लिखना श्टाट किया था उस प्रोसेस में एंड तक जाते-जाते मैंने इतना रुपए खर्च कर दिया ठीक है अगर अगर मेरी यहां होगी ना तो अगर आप मेरे अभी करद दो जितना मेंने लोपर कर्च किया ना मैं आपको गारेंटी लेदा हूँ सिर्फ पैंतिस से चालीस एरुप पांतिस से पचास एरुपे के बीच में आपका सब कुछ करवाद हुआ है और पॉब्लेसिंग आउस से भी करते हो या पिर सेल पब्लेस्ट भी करते हो तो आपकी बुक का हर एक चीज काम हो जागा एक टूचेड मैं मेरी गाइडिंग के लिए रहा हूं मेरी कंसल्टिंग के लिए रहा हूं 10,000 रुपे दो मैं आपको हर एक चीज कहा हूं जो मैंने करती की और आप कैसे आप एक उतर बन सकते हों है और आप कैसे आप एक उतर बन सकते हों कि कुछ दस्यार बड़ी बात नहीं है मैंने जो जितना गलती की उससे अच्छा जो भोई रहेगा और सबसे इंपोटेंट मैं खुद रभ्यू करूंगा आपकी बुक का इंस्ट्राम पर डालूंगा मेरे यूट्व पर डालूँगा और मैं आपको बुक को पबलिस करने से पहले मैं आपकी खुद बुक को यह वार पूरा पढ़ूँगा कि जहां पर क्या मिश्टे कहा है क्या नही विए खुद को यह अग्यों पर प्रोगाम के बारे में कैसे अनौल कर सकते हैं अरे बैसे सब्सको डायरेक्ट मेंसेज करो आप मिरे नमबर को करो 6261 608037 आप मुझको कॉल करो और यह पर यह नम्बर है पिर मेरे टीम आंगे टीम बात करें टीम को बात करने के बाद फिर म कि कैसे प्रोग्राम में अनुरूल करना है यह आप डारेक्ट आप 667-08037 कि मैं आपको हर एक ची बता दूना है और प्राइस है आप डारेक्ट करते हो आप फोन पे भी करते हो आप जो भी आपको पास प्रेंट करते हो इसमें को यह नहीं है कि यह सिर्फ आप यूटियाई के सरो भी करते हो जो भी वेमेंट करना चाहिए यह आपको जानदा इनफॉर्मेशन चाहिए इस टॉप एक्स रेलेटर कैसे बंटू बन कोचिंग में आपको कोई भी डाउट हो कोई भी क्वाईरी हो आप कमेंट बोक्स में आपका नम्मर डाल लें या फिर आप मेरे नम्मर पर कॉल कर रहें ठीक है कि अगरा आप खुछ से पॉपरिस करते हो तो आप आरांग चाहिए पर आपको जो देखो सबसे जयाना प्रेस्ट्रेशन कांप हो जाता कि हमको कोई भी प्रॉब्लम आ रहे ही कोई बीस्ट्रीशन आ रहा है पी तो उसका रहा था कि हम टैंशन में जाते हैं यसकी बात क्या होता¿ यसके बात कुछ आई नहीं कहा क्या करें छो छोड़ो कोई बुक लिक हाई अपने बस की बात नहीं है तो इस टार्टिंग में हमें बहुत जाना जनून होता है पर at the end of the day आते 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 सब कुछ दमग खराब हो जाता है मैं सोच रहा था मेरी बुक लेकाने के लिए कर ऊचाले के लिए तीन चार साल से पर मैं भी उसको उस लेवल पर कंप इप्र प्र मैंने सोचा 스ौ कि एरे भाई सब ऐसाया चालए है और भव्यूत्त करने में फ्सको Chennau करने में कंप्यूजर लेने में दो महीने लग allies तीन मही तो तीन महीन लग लगा पुर आप उनसे चेक कर वाओ रिब्यू दिवाओ ठीक है रिब्यू लो उनसे जो भी ओतर रहते हैं न करीवें करीवें बुक रिब्यू करने के पांस से लेके 10,000 रुपे चार्ज करते हैं अब ग्राम परकत हैं उसके बाद ट्रांजलेटर रहते हैं न बोद उनसे देखो ट्रांजलेटर रहते हैं वह अलग से रुपे चार्ज करते हैं तो ऐसे करके दीर दीर करके आपका एड़िटर अलग रहते हैं ठीक है ग्राफिक डेजाइनर अलग तो ऐसे करके बहुत कुछ रुपे खर्च हो जाता है तो मैं यही वॉलूम किया आपस कि आप फ्रेस्टेशन दोको अगर आप जिस्ट जो मैंने बताया ना अगर आप मोटिवेटर रहके इंस्पारइड होके जो मैंने बताया वह फॉलो कर सक अगर आपके पास रुपे हैं अगर आपके पास टाइम नहीं है तो कनेक्ट करो अपन से बोर्ड लाइन नंबर कोल करो 60608037 को अगरो बात करते हैं आपन ओके नेक्स्ट कॉश्चन कि आई एम बर्किंग इना जॉब कि आई राइट आपके जावार जिया आद एक पंदा लुक लेक सकता है आप जो में काम कर रहे हैं तो आपको एक कंटेज निकालना है अगर आप कंसल्टिंग की कोचिंग के इसाब से करो इना आप आराम से तीन से च्छा मेने के अंदर और जल्दी ही आपकी बुक कंप्र कर पाओगे और एक महीने के अंदर कर पाओगे आपकी वुक कंप्लेट अगर तीक है अचलिए अब यूटूब के लिए इतना ही पर अपन परतनली करते हैं यह इतना जो भी आप देख रहे हैं यह सर्फ यूटूब पर अप्लोड करने बाले हैं तो इसको यहीं पर अपन खतम करने वाले हैं तो आपके जो भी डाउट हो आप कल भी बात कर सकते हो तुमारो ठीक है आप कॉल कर सकते हो या फिर आपके जो भी डाउट हो परसनली अगर मुझसे पूछना चाहते हो आपको यहां पर सर्म लग रही है या फिर फिर फिलिंग शीम और टॉकिंग यहर आपको जहां पर बात करने में फर्म लग रही तो आप मेरे नमबर कर सकते हो 6261 608037 आप मेरे नमबर को कॉल कीजिए मैं आपसे बात करता हूं ठीक है और देखो how to become author इस प्रोग्राम का चाहर्द है 10,000 रुपे और ये सब्सक्राइब करेंगे बहुत सारी चीजिए हैं वो सब को सीखने को मैं पर्मेनेंट क्लाफ रहेंगी आपकी एक सब्सक्राइब करेंगे बहुत सारी चीजिए हैं वो सब को सीखने को मिलेगा आपको ठीक है इस प्रोग्राम में तो मैं आपको बोलूँ कि यतना यूटूब पे आपको मिल जाएगा ठीक है और इसको यूटूब पे शेयर करना ठीक है और जो भी आपने नहीं देख पाया वो इसको देखना जो बang-पेंहाएं आपको प्रॉराना रहा खाया तो जोभी आपको पुराना रहा धाया था जितना भी ट्क करना है बहु होताएं डिशेश्ट have करना है क्लियर करूंगा आपको मैं नमबर बताई भी दिया है जा के कॉल किजिए और कल क्लास है 30 मिनट की जो जतने भी आपके डाउट हो आप सारे डाउट लिकलो मैं आपके क्लियर करूंगा पर इसके बाद ये माश्टर क्लास आपको कभी भी नहीं मिलेगी ये फर्स टाइम और बाइस टाइम किये और इसके बाद हम इसको यूटूब पर व्लोड कर देंगे जब भी आपको देखना हो यूटूब पर देख लेना ठीक है बाए